हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains, जैसा कि आपको पता है कि ये आप लोग को फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करता है, चाहे बच्चा किंडरगार्टन में हो या class 12th में हो, हर एक क्लास के लिए फ्री ऑनलाइन एजुकेशन यहां पर मिलती है आपको। ठीक है, मतलब मैं आपको यही बता दूं कि इस चैनल पे आपको किसी भी बुक का, चाहे वो आपका एनसीईआरटी हो, एग्जाम्पलर हो या कोई भी फेमस ऑथर के बुक्स हो, सबका फ्री सॉल्यूशन के लेक्चर्स यहां पर आपको मिलते हैं। ठीक है, चलें तो आज के टॉपिक में, आज की वीडियो में हम लोग शुरू करने वाले हैं quick revision ray optics class 12th, जिसमें हम बात करेंगे रिफ्रैक्शन थ्रू स्फेरिकल सरफेस, मतलब कर्व्ड सरफेस के थ्रू रिफ्रैक्शन देखने वाले हैं हम लोग। उसको हम लोग क्विकली रिवाइज करेंगे। लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था रिफ्रैक्शन थ्रू प्लेन सरफेस, और आज करेंगे हम थ्रू कर्व्ड सरफेस। तो शुरू करें, चलें, ध्यान देना आप लोग यहां पर, रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। कर्व्ड सरफेस में हमें बात करनी है बेसिकली स्फेरिकल सरफेस की। कर्व्ड सरफेस तो बहुत सारे टाइप्स के हो सकते हैं, लेकिन हमें बात करनी है सिर्फ और सिर्फ स्फेरिकल सरफेस को लेके। ठीक है, तो मेरी बात को सुनना। जैसा कि आपको पता भी होगा कि स्फेरिकल सरफेस दो टाइप के होते हैं। एक को हम बोलते हैं कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस और एक को बोलते हैं हम लोग कॉन्केव स्फेरिकल सरफेस। ठीक है, अब जरा ध्यान से सुनना, कॉन्वेक्स का मतलब क्या होता है? जिसका बल्जिंग पोर्शन, ठीक है, कॉन्वेक्स का मतलब क्या होता है? जिसका हुआ, जिसका उठा हुआ पोर्शन, ठीक है, रेयरर की तरफ हो, उसे हम क्या बोलते हैं? कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस। ठीक है, मतलब मैंने क्या बोला, आप लोग जानते हैं ना, ये मान लो अगर आपका स्फेरिकल सरफेस है तो इसे बोलते हैं कॉन्वेक्स सरफेस और इसे बोलते हैं कॉन्केव सरफेस, बोलते हैं ऐसा। ठीक है, अगर आपके सामने कोई स्फेरिकल सरफेस रख दिया जाए और बोला जाए पहचानो कि यह कौन सा स्फेरिकल सरफेस है, तो मालूम कैसे पहचानोगे आप? अगर उस स्फेरिकल सरफेस का कॉन्वेक्स वाला सरफेस रेयरर की तरफ होगा तो वो होगा कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस। मतलब रेयरर की तरफ जिस टाइप का सरफेस फेस कर रहा होगा उसी के अकॉर्डिंग उसकी नेमिंग होती है। आप देखो ध्यान से, यहां पर इस वाले में रेयरर की तरफ कॉन्वेक्स सरफेस है ना, तो ये कहलाएगा कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस। और इस वाले में देखो यहां पर रेयरर की तरफ क्या है, कॉन्केव सरफेस है, तो ये होगा कॉन्केव स्फेरिकल सरफेस। मतलब स्फेरिकल सरफेस का जिस टाइप का सरफेस रेयरर की तरफ फेस होगा उसके अकॉर्डिंग उसकी नेमिंग होगी। अगर उसका कॉन्वेक्स वाला रेयरर की तरफ हुआ तो वो कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस, और अगर कॉन्केव वाला सरफेस रेयरर की तरफ हुआ तो वो concave spherical surface. Is it clear? ठीक है, तो ऐसे आप लोग डिस्टिंग्विश करेंगे। चलें अब हम लोग यहां पर देखते हैं कि इस कॉन्केव या कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस के थ्रू रिफ्रैक्शन कैसे होता है। ठीक है, चलो आओ देखते हैं यहां पर हम लोग। ये यहां पर जो डायग्राम दिया हुआ है ये है refraction through convex spherical surface. आप देखो यहां पर ये रेयरर है, तो रेयरर की तरफ इसका कॉन्वेक्स वाला सरफेस फेस कर रहा है ना, इसीलिए ये क्या होगा, कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस। ठीक है, अब यहां पर रे डायग्राम पे कॉन्सेंट्रेट करना आप लोग। देखो ये आपका हो गया प्रिंसिपल एक्सिस, ये जो आपका कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस है इसका जो सेंटर है इसे हम क्या बोलेंगे, पोल बोलेंगे। ठीक है, अब मेरी बात को सुनो, ये जो आपका स्फेरिकल सरफेस है इसका एक सेंटर होगा, तो इसका जो सेंटर होगा वो कौन शो कर रहा है, ये C. C is the centre of this spherical surface, है कि नहीं? ओके, तो ये क्या हो गया आपका radius of this spherical surface. Okay, अब ध्यान देना आप लोग, यहां पर मैंने एक पॉइंट ऑब्जेक्ट कंसिडर किया रेयरर मीडियम में। ठीक है, अब उसकी इमेज बनाने हम जा रहे हैं। ठीक है, तो यहां पर बताओ इमेज बनाने के लिए कम से कम दो रेस चाहिए ना। ठीक है, तो एक रे मैंने लिया ये वाला, देखो इंसिडेंट रे। अब यहां पर क्या होनी है, इसकी बेंडिंग होनी है, रिफ्रैक्शन होनी है यहां पर, तो उसके लिए क्या बनाना पड़ेगा, पहले मुझे नॉर्मल बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो किसी भी पॉइंट पर अगर आपको नॉर्मल बनाना हो तो आप क्या करोगे, उस पॉइंट को ज्वाइन करोगे सी से, उसके सेंटर से। ठीक है, तो यहां देखो ये जो डॉटेड लाइन है ये आपका सी से ज्वाइन है कि नहीं। ठीक है, so this behave as normal है कि नहीं। अब बताओ, देखो ध्यान से, ये आपका इंसिडेंट रे, इसको जाना चाहिए था सीधा, लेकिन क्योंकि ये ट्रैवल कर रहा है फ्रॉम रेयरर टू डेंसर, तो it bend toward the normal ना। ठीक है, तो देखो इसका ओरिजिनल पाथ तो ये होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन वो नॉर्मल की तरफ बेंड हो गया।
है कि नहीं? तो नॉर्मल की तरफ बेंड हो गया, मतलब ये रिफ्रैक्टेड रे है। Is it clear? तो आपका ये रहा एक रिफ्रैक्टेड रे। अब मुझे एक और रिफ्रैक्टेड रे चाहिए, तो हमने कौन सा लिया उसके लिए इंसिडेंट रे? एकदम प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग वाला। आप देखो यहां पर ये इंसिडेंट रे है और इस पॉइंट पे जो नॉर्मल होगा वो नॉर्मल यही प्रिंसिपल एक्सिस होगा ना। क्यों? क्योंकि तुम इसको ज्वाइन करोगे सी से, तो this principal axis behave as a normal. तो आप बताओ इसका मतलब इंसिडेंट रे इस नॉर्मल के अलोंग हिट कर रहा है, मतलब देखा जाए तो परपेंडिकुलरली हिट कर रहा है सरफेस को, है कि नहीं? तो आपको पता है ना कि अगर कोई इंसिडेंट रे परपेंडिकुलरली हिट करे या नॉर्मल के अलोंग हिट करे तो उसमें कोई बेंडिंग नहीं होती है, वो रे सीधे निकल जाएगी। ठीक है, मतलब यही होगा आपका refracted ray along principal axis. ठीक है, और ये रहा एक और पहले वाला रिफ्रैक्टेड रे। इन दोनों रिफ्रैक्टेड रे का इंटरसेक्शन इस पॉइंट पे हुआ है ना। So this is the image for this object. Is it clear? ठीक है, तो देखो ये आपका u, ये आपका v, ये आपका रेडियस। अब इन तीनों को रिलेट करने के लिए एक फॉर्मूला चाहिए, तो फॉर्मूला क्या है यहां पर आपका? N2 minus N1 upon R equal to N2 upon V minus N1 upon U, जिसमें N2 क्या होगा? Absolute refractive index of denser medium. N1 क्या होगा? Absolute refractive index of rarer medium. ठीक है, तो N2 minus N1 upon R equal to N2 upon V minus N1 upon U. अब मेरी बात को यहां पर ध्यान से सुनना, ठीक है। देखो इस फॉर्मेट को आप लोग ध्यान से देखना, ठीक है। आप बताओ इंसिडेंट रे कहां से कहां जा रही है? इंसिडेंट रे रेयरर से डेंसर, मतलब N1 से N2 जा रही है ना, ठीक है। तो N1 से N2, तो फॉर्मूला का फॉर्मेट क्या होगा? N2 minus N1 upon R, फिर N2 के नीचे V और N1 के नीचे U। वहीं अगर ऑब्जेक्ट को मैं प्लेस करता डेंसर मीडियम में, अगर मान लो ऐसा होता केस, ये आपका है मान लो रेयरर, ये आपका डेंसर, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब देखो ये N1 है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N2। अगर मैं ऑब्जेक्ट को यहां पर प्लेस करता मान लो, तो ऑब्वियस सी बात है ना कि इंसिडेंट रे N2 से N1 में जाता है कि नहीं? तो इसके लिए फॉर्मूला क्या बनता? तो यहां पर फॉर्मेट पे ध्यान दो, इस बार रे ऑफ लाइट 2 से 1 में जा रही है, तो अब हम फॉर्मूला करेंगे N1 minus N2 upon R, N1 minus N2 upon R is equal to N1 के नीचे V और N2 के नीचे U। ठीक है, मतलब हर एक केस में फॉर्मूला को रटने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ इसका एक फैशन ध्यान रखना है, इसका फॉर्मेट ध्यान रखना है आपको। ठीक है, और उसके लिए मैंने क्या बताया आपको, आप ये देखो कि ऑब्जेक्ट कहां पर रखा हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है रे वहीं से निकलेगी। तो अगर 1 से 2 में जा रही है, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N1 से N2 में जा रही है, तो N2 minus N1 upon R, फिर N2 के नीचे V माइनस N1 के नीचे U। वहीं अगर आपका इंसिडेंट रे N2 से N1 में जा रही है तो क्या होगा, N1 minus N2, जिसमें जा रही है वो वाला माइनस पहले वाला, तो N1 minus N2 upon R equal to N1 upon V minus N2 upon U। हाँ या ना? ठीक है, मतलब आपको ये फॉर्मेट समझना है जो कि बड़ा आसान है। Is it clear? ठीक है, अब एक और बात यहां पर सुनना ध्यान से, ठीक है। ये जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, ये जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ये जो इमेज डिस्टेंस है, इनकी जब तुम वैल्यू पुट करोगे तो प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ पुट करोगे। और ये बताओ साइन कन्वेंशन तुम लोग को पता है कि नहीं? वही सिंपल साइन कन्वेंशन जो पहले आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, आप लोगों ने मिरर में उसको पढ़ा था, ठीक है, कि जिस साइड ऑब्जेक्ट होता है वो नेगेटिव साइड मानी जाती है, है कि नहीं? तो आप बताओ कि अगर मान लो ऑब्जेक्ट यहां पर है, मतलब ये सारा साइड क्या माना जाएगा? नेगेटिव साइड माना जाएगा। मतलब यहां पर अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर है तो उसका रेडियस भी हम क्या मानेंगे? नेगेटिव मानेंगे, है कि नहीं? मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को आपको हमेशा नेगेटिव लेना है, पहली बात ये, ठीक है। और अगर देख लो उस डायग्राम में कि क्या रेडियस ऑफ कर्वेचर, क्या सेंटर ऑफ कर्वेचर उसी साइड है, तो आर का भी साइन नेगेटिव लोगे। अगर दूसरे साइड है तो आर पॉजिटिव लोगे, ठीक है। फिर यू और आर को रखने के बाद जब पूरा सॉल्व करोगे तो आपको वी निकलेगा, मतलब इमेज का पोजीशन निकलेगा, ठीक है। और देखना उस वी का साइन क्या आ रहा है। अगर वी का साइन भी पॉजिटिव है मतलब अदर साइड बनी है इमेज, तो उसे बोलेंगे रियल इमेज। भाई ऑब्वियस सी बात है, रिफ्रैक्शन में आपकी रियल इमेज कहां बन सकती है? अदर साइड में बन सकती है ऑब्जेक्ट के। और वर्चुअल इमेज कहां बनेगी? सेम साइड बनेगी एज ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो अगर u और r proper sign convention से पुट करने के बाद v की वैल्यू अगर पॉजिटिव आ रही है, that means real image. V की वैल्यू अगर नेगेटिव आ रही है, that means virtual image. है कि नहीं? ठीक है, क्लियर है आप लोग कहानी यहां पर? आप बताओ, यहां पर इस डायग्राम के अकॉर्डिंग देखा जाए तो u negative होगा, नो डाउट, लेकिन r positive होगा ना, because object के अदर साइड है यहां पर, है कि नहीं? और यहां पर जब तुम वैल्यू वगैरह पुट करोगे ना, ठीक है, तो जो v की वैल्यू आएगी वो भी पॉजिटिव आएगी, क्योंकि रे डायग्राम में दिख रहा है कि इमेज जो है वो अदर साइड बन रही है, ये रियल इमेज है। और देखो ना यार, यहां पर ये रियल इमेज क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि रिफ्रैक्टेड रे का एक्चुअल में इंटरसेक्शन हुआ है, है कि नहीं? तो पहली बात ये कि आपको फॉर्मेट ध्यान रखना है फॉर्मूला लिखने का, ठीक है। उसके बाद u और r की वैल्यू साइन कन्वेंशन के साथ पुट करना है, और फिर v की वैल्यू निकालनी है, और फिर v का साइन देख करके उसका नेचर आपको डिसाइड करना है, ठीक है। चलो अब मैं इसमें एक एग्जांपल और लेता हूं। अगर कॉन्केव स्फेरिकल सरफेस होगा तो उसमें फॉर्मूला क्या लिखोगे, ठीक है। मेरी बात को सुनना ध्यान से, देखो इधर देखो आप, मैंने लिया ये आपका, आप बताओ ये अभी कौन सा स्फेरिकल सरफेस है? तुम बोलोगे सर अभी नहीं बोल सकते, बिल्कुल सही है, अभी नहीं बोल सकते। आप बोलोगे सर पहले ये तो लिखो कि रेयरर कहां है, क्योंकि रेयरर के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है कि वो कौन सा स्फेरिकल सरफेस होगा, है कि नहीं? तो देखो अगर मैं बोलता हूं कि ये रेयरर है तो तुम तुरंत बोल दोगे हां सर ये कॉन्केव स्फेरिकल सरफेस है, क्योंकि रेयरर की तरफ इसका कॉन्केव वाला सरफेस फेस कर रहा है, है कि नहीं? तो रेयरर की तरफ जैसा सरफेस फेस करता है उसी के अकॉर्डिंग उसकी नेमिंग होती है, अभी अपन ने डिस्कस किया था, ठीक है। ये आपका डेंसर है, है कि नहीं? चलो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N1, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N2, ठीक है। आप बताओ ऑब्जेक्ट को अगर मैं यहां पर रखता हूं, ठीक है, ये उसका सेंटर ऑफ कर्वेचर मान लो, तो आप बताओ यहां पर इंसिडेंट रे ट्रैवल करेगी फ्रॉम N1 to N2 ना, ठीक है, तो फॉर्मूला लिखने का जो पैटर्न है वो बिल्कुल सेम रहेगा। ठीक है, ये मत सोचना कि कॉन्वेक्स के लिए पैटर्न अलग रहेगा, कॉन्केव के लिए पैटर्न अलग रहेगा ना। आपको बस ये देखना है कि रे कहां से कहां जा रही है। ठीक है, तो देखो यहां पर रे जाएगी N1 से N2 में, है कि नहीं? तो यहां पर फॉर्मूला होगा N2 minus N1 upon R is equal to N2 upon V minus N1 upon U। ठीक है, फाइनल मतलब जिसमें जा रही है that minus previous. ठीक है, ये वाला फैशन जो है वो कॉन्केव हो या कॉन्वेक्स हो, सबके लिए फॉर्मेट सेम रहता है। उसके बाद क्या करना है आपको, यहां पर u की वैल्यू नेगेटिव में पुट करोगे, r की वैल्यू भी नेगेटिव पुट करोगे, और फिर देखना v का, v की वैल्यू क्या आ रही है, उसकी साइन क्या आ रही है, उसके अकॉर्डिंग उसका नेचर डिसाइड हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे डील करना है अपन को, ठीक है, इनके ऊपर बेस्ड न्यूमेरिकल से। क्लियर है? ठीक है, तो ये कहानी थी आपकी, बिल्कुल रिकैप क्विक में हमने रिवाइज किया कि रिफ्रैक्शन थ्रू आपका स्फेरिकल सरफेस कैसे होता है और फॉर्मूला कैसे लिखते हैं। ठीक है, चलें तो अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। देखो ध्यान से, अब हम शुरू करने वाले हैं आपका लेंस। तो what is lens, आप ये बताओ। लेंस आप लोग को पता है क्या होता है। लेंस एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है, ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है, मतलब रेज आर पार जा सकती हैं, ठीक है। लेकिन हम कहते हैं कि lens is a transparent medium bounded by at least one spherical surface, मतलब वन कर्व्ड सरफेस। सुनना ध्यान से, तुम बताओ अगर किसी ट्रांसपेरेंट मीडियम का दोनों सरफेस एकदम फ्लैट है, फ्लैट, तो ये तो ग्लास हो गया ना सिंपल सा, इसे लेंस नहीं बोलोगे भाई, इसका दोनों सरफेस क्या है, फ्लैट है, है कि नहीं? तो ये तो सिंपल ग्लास हो गया आपका, ठीक है, ओके। लेकिन अगर मैं इसका कोई एक सरफेस भी कर्व्ड कर दिया, कर्व कर दिया, है कि नहीं, दोनों कर दिया तो वेल एंड गुड, ठीक है। लेकिन कोई भी एक सरफेस अगर आपने कर्व कर दिया तो उसे आप लेंस बोलोगे, है कि नहीं? तो आप देखो ना जरा ध्यान से, यहां देखो, ये अगर आपका है, दोनों प्लेन है, ठीक है, तो ये ग्लास है। अगर आपने कोई एक भी कर्व कर दिया तो ये क्या बन गया, लेंस। दोनों कर दिया तो भी लेंस। कर्व तो ऐसा भी होता है ना, ये देखो ये भी कर्व है, है कि नहीं? मतलब मुद्दा ये है कि लेंस हम तभी कहेंगे जिसका कम से कम एक सरफेस कर्व्ड हो, हाँ या ना? ठीक है, चलो तो ये तो हो गया आपका लेंस का डेफिनेशन। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ लेंस, जो कि आप लोग को पता है कि दो टाइप के होते हैं लेंस, एक होता है कॉन्वेक्स और एक होता है कॉन्केव लेंस, है कि नहीं? ठीक है, चलो ध्यान देना आप लोग यहां पर। ये आपके सामने है कॉन्वेक्स लेंस, जरा यहां आप लोग यहां पर ध्यान से देखना। कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है? बीच में मोटा, एज पे पतला। आप देख सकते हैं ये सारे कॉन्वेक्स लेंस होते हैं, ये सब बीच में मोटे हैं और एज पे पतले हैं ये, है कि नहीं? तो हम कहते हैं thick at the middle and thin at the edge, ठीक है। लेकिन अब सुनना ध्यान से, यहां पर इधर देखो, कॉन्वेक्स के ये चार टाइप्स आपको दिख रहे हैं, चार टाइप्स, ठीक है। सुनना ध्यान से, यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं, देखो ये जो आपको कॉन्वेक्स दिख रहा है, ठीक है, यहां पर देखो दोनों तरफ से ये कॉन्वेक्स है ना, इसका दोनों कॉन्वेक्स सरफेस रेयरर को फेस कर रहा है ना, तो कॉन्वेक्स तो है ये दोनों तरफ से, है कि नहीं? लेकिन ये वाला जो कॉन्वेक्स है इसका रेडियस ज्यादा है ना इस वाले कॉन्वेक्स के मुकाबले। देखो इन दोनों का रेडियस डिफर कर रहा है ना, एक एकदम ऐसा है और एक ऐसा है, देखो दिख रहा है, एक ऐसा है और एक ऐसा है, है कि नहीं? तो ये ज्यादा बड़ा सर्कल कंप्लीट करेगा, ये छोटा सर्कल कंप्लीट करेगा, बोलो हाँ है ना? मतलब इन दोनों कॉन्वेक्स सरफेस का रेडियस अलग-अलग है। तो मान लेते हैं इसका रेडियस are one है और इसका रेडियस are to है, ठीक है। तो जब रेडियस अलग-अलग होते हैं, ठीक है, लेकिन हैं तो दोनों कॉन्वेक्स ही, तो उसे हम क्या बोलते हैं? बाई कॉन्वेक्स, मतलब दोनों तरफ से कॉन्वेक्स है ये, है कि नहीं? लेकिन वहीं अगर दोनों सरफेस का रेडियस बराबर हो जाता है तो हम उसे कहते हैं इक्वी कॉन्वेक्स, मतलब दोनों तरफ से सेम रेडियस का कॉन्वेक्स है। मतलब यहां पर भी रेडियस are और इसका भी रेडियस are, तो इसे कहेंगे हम इक्वी कॉन्वेक्स।
है कि नहीं? ठीक है। अब आप देखो यहां पर ध्यान से, ये जो आपका लेंस है, ठीक है, इसमें एक जो सरफेस है वो फ्लैट है ना, लेकिन एक क्या है, कॉन्वेक्स है। तो है तो ये कॉन्वेक्स ही, लेकिन किस टाइप का कॉन्वेक्स है, इसे कहते हैं प्लेनो कॉन्वेक्स। क्या कहते हैं इसे हम लोग? Plano convex. Clear है? तो देखो ध्यान से, इसका जो रेडियस होगा वो कितना होगा, आर वन मान लेते हैं, वो इंफिनिटी होगा ना भाई। प्लेन सरफेस का रेडियस तो बहुत बड़ा मान सकते हैं, इंफिनिटी होता है, और इसका रेडियस कुछ ना कुछ होगा, तो are to मान लिया मैंने यहां पर, तो इसे कहते हैं प्लेनो कॉन्वेक्स। ठीक है, अब आप देखो ध्यान से यहां पर देखो, ये वाला जो आपको लेंस दिख रहा है ये बीच में तो मोटा है ना, तो होगा तो ये कॉन्वेक्स ही, लेकिन इसका एक तरफ जो है वो कॉन्केव तरफ है ना, कॉन्केव है ना इसका एक, और एक क्या है, कॉन्वेक्स है, है कि नहीं? तो तुम बताओ इसे क्या नाम देंगे, कॉन्केवो कॉन्वेक्स, क्योंकि है तो कॉन्वेक्स लेंस ही, लेकिन ये कॉन्केव टाइप का कॉन्वेक्स लेंस है, तो हम क्या बोलेंगे इसको, कॉन्केवो कॉन्वेक्स बोलते हैं, है कि नहीं? ठीक है, तो ये हो गया आपका चार टाइप का convex lens. Is it clear? ठीक है, चलो इसी तरीके से होता है कॉन्केव लेंस भी चार प्रकार का, देखते हैं वो क्या क्या है। देखो ध्यान से, ये देखो कॉन्केव लेंस। कॉन्केव लेंस क्या होता है, बीच में पतला, एज पे मोटा, है कि नहीं? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर, ये देखो, ये है आपके चार कॉन्केव लेंस। ठीक है, अब आप देखें ये जो कॉन्केव लेंस है ये दोनों तरफ से कॉन्केव है ना, और बीच में पतला है, मतलब कॉन्केव तो होगा। ठीक है, अब आप देखो ध्यान से सुनो, इसमें दोनों सरफेस का रेडियस अलग अलग है। ठीक है, तो एक का रेडियस मैंने आर वन मान लिया, एक का रेडियस मैंने are to मान लिया, है कि नहीं? तो इसे कहते हैं बाई कॉन्केव लेंस। क्या कहते हैं इसे हम लोग? बाई कॉन्केव, बस दोनों तरफ से कॉन्केव है, ठीक है कि नहीं है? लेकिन वहीं अगर दोनों सरफेस का रेडियस सेम हो जाए तो हम कहेंगे उसको इक्वी कॉन्केव लेंस। क्या कहेंगे इसको हम लोग? इक्वी कॉन्केव लेंस। मतलब इसका भी रेडियस और इसका रेडियस, दोनों रेडियस सेम है, तो इसे कहते हैं इक्वी कॉन्केव लेंस। क्लियर है? ठीक है, आगे देखो, ये देखो, ये जो कॉन्केव है इसमें एक सरफेस कैसा है? प्लेन है, ठीक है, लेकिन है तो कॉन्केव ही ना, बीच में पतला है, है तो कॉन्केव, लेकिन कौन सा वाला टाइप का कॉन्केव होगा? Plano concave lens, plano concave lens. यहां पर भी ये रेडियस इंफिनिटी और ये रेडियस कुछ ना कुछ है, है कि नहीं? ठीक है। अब आप देखो ध्यान से यहां पर, ये जो आपको कॉन्केव लेंस दिख रहा है, देखो बीच में पतला है, एज पे मोटा है, तो है तो ये कॉन्केव ही ना, ठीक है, लेकिन ये एक तरफ से कॉन्वेक्स है कि नहीं, देखो है कि नहीं? तो ये कौन सा वाला टाइप का कॉन्केव है? कॉन्वेक्सो कॉन्केव, कॉन्वेक्सो कॉन्केव, ठीक है। तो ये जो लेंस होगा वो होगा कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस, ठीक है। यहां पर भी रेडियस अलग-अलग हो सकते हैं, आर वन are to, है कि नहीं? ठीक है। तो ये था आपका convex lens and concave lens, ठीक है। चलें तो आप लोग जरा इसको नोट कर लें, पहले ये वाला नोट कर लें आप लोग, फिर पीछे जाकर के वो वाला नोट कर लें आप लोग, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। चलें, हो गया कॉपी ये। अब हम देखते हैं एक छोटा सा टॉपिक, लेकिन उसके पहले जरा यहां पर इस डायग्राम पे फोकस कर लेते हैं, ठीक है। देखो वैसे तो आपके कॉन्वेक्स के चार टाइप्स होते हैं और कॉन्केव के चार टाइप्स होते हैं, लेकिन अपन को जनरली जो डील करना है वो डील करेंगे हम लोग बाई कॉन्वेक्स के साथ, है कि नहीं, या बाई कॉन्केव के साथ, ठीक है कि नहीं है? ओके, कहीं कहीं न्यूमेरिकल ऐसे होते हैं जहां पर प्लेनो कॉन्केव या प्लेनो कॉन्वेक्स भी यूज होता है, लेकिन हाँ जनरली हम लोग by convex and by concave की बात करते हैं, ठीक है। चलो ध्यान देना, ये रहा आपका बाय कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहां पर दोनों के रेडियस अलग-अलग हो सकते हैं, है कि नहीं? देखो यहां पर ध्यान से, ये जो आपका सरफेस है इसका सर्कल यहां पर कंप्लीट होगा ना, तो ऑब्वियस सी बात है इसका सेंटर कहां होगा? यहां होगा, this is C one. और यहां से लेके यहां तक का ये जो होगा इसे क्या बोलेंगे? Radius R one. अब देखो ये वाला जो सरफेस है, ठीक है, इसका सेंटर कहां होगा? सर्कल ऐसा कंप्लीट होगा तो उसका सेंटर यहां होगा सी टू, है कि नहीं? और ये होगा उसका radius R two, is it clear? और यहां पर इस लेंस के अंदर एक ऐसा पॉइंट दिख रहा है जिस पॉइंट को हम क्या कहते हैं? Optical centre. और इन तीनों को ज्वाइन करने वाला जो लाइन होता है उसे हम क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब सेम यहां पर देखो, ये है आपका concave lens, that is biconcave lens. तो आप इसको सिंपल कॉन्केव बोल सकते हो और इसको सिंपल कॉन्वेक्स बोल सकते हो आप, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये आपका कॉन्केव लेंस है, ये देखो ये आपका रेडियस, इसका सर्कल यहां कंप्लीट होगा तो इसका सेंटर यहां होगा सी वन, ये रेडियस उसका आर वन। ये वाले सरफेस का यहां पर होगा सर्कल कंप्लीट तो उसका सेंटर होगा ये सी टू, और ये रहा आपका रेडियस are to, ये उसका ऑप्टिकल सेंटर लेंस का, ठीक है। और ये हो गया आपका लाइन ज्वाइनिंग प्रिंसिपल एक्सिस।
है कि नहीं? ठीक है। अब ये जो ऑप्टिकल सेंटर है, मैं इसको लेके थोड़ी सी बात करना चाहूँगा मैं, ठीक है। मेरी बात को सुनना ध्यान से आगे देखो, what is actually optical centre, ठीक है। तो आप लोगों ने बुक्स में पढ़ा होगा या सुना होगा, ऑप्टिकल सेंटर उस पॉइंट को कहते हैं जहाँ से रेज ऑफ लाइट अगर निकले तो बिना डेविएशन के सीधे निकल जाए, है कि नहीं? लेकिन आपने बिल्कुल सही सुना हुआ है, लेकिन वो जो चीज है ना कि रे ऑफ लाइट बिना किसी डेविएशन के सीधे पास हो जाती है उस पॉइंट से, ये होता है थिन लेंस में। एक्चुअली में क्या होता है ऑप्टिकल सेंटर, सुनना ध्यान से। हम कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर उस पॉइंट को कहते हैं, लेंस के उस पॉइंट को कहते हैं जहाँ से अगर अंदर वाली रे, लेंस के अंदर वाली रे अगर पास हो तो ओरिजिनल इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे आपस में क्या हो, पैरेलल हो। आप देखो ध्यान से, सुनो मेरी बात को सुनो ध्यान से, इस डायग्राम पे फोकस करना आप। देखो ये है आपका ऑप्टिकल सेंटर। आप बताओ ये आपका इंसिडेंट रे, यहां पर रिफ्रैक्शन हुआ, बेंडिंग हुई। देखो भाई दो बार होता है रिफ्रैक्शन, एक बार इस सरफेस से, एक बार इस सरफेस से। तो आप देखो ध्यान से, यहां पर, यहां पर एक बार रिफ्रैक्शन हुआ, बेंडिंग टुवर्ड द नॉर्मल, ये देखो ये पास हो रही है। फिर से यहां पर आपका रिफ्रैक्शन हुआ, bending away from the normal, ठीक है। तो ये आपका इंसिडेंट रे, ये आपका इमरजेंट रे, ये दोनों रे आपस में क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं, है कि नहीं? मतलब ऑप्टिकल सेंटर उस पॉइंट को कहते हैं जहाँ से अगर अंदर वाली रे पास हो तो आपका ओरिजिनल इंसिडेंट रे और फाइनल इमरजेंट रे आपस में क्या होती हैं, पैरेलल, है कि नहीं? क्लियर है ये चीज आपको? लेकिन हम लोगों को जो क्वेश्चन वगैरह डील करनी होती है उसमें थिन लेंस मानते हैं। तो अगर आपका लेंस थिन है, ठीक है, थिन है, तो उस केस में जो आपका ओरिजिनल इंसिडेंट रे है और जो इमरजेंट रे है, दोनों में ज्यादा लैटरल डिस्प्लेसमेंट नहीं होता, ठीक है। देखो भाई, जितना ज्यादा थिकनेस होगी उतना ज्यादा वो दोनों पैरेलली दूर रहेंगे, है कि नहीं? लेकिन अगर लेंस थिन हुआ तो आपका ओरिजिनल इंसिडेंट रे और जो इमरजेंट रे है उनके बीच में गैप कम रहेगा, और गैप कम रहेगा मतलब यह मान लेते हैं कि आपका इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे एक ही पाथ में है, मतलब आपका ऑप्टिकल सेंटर वो पॉइंट हो गया जहां से रे ऑफ लाइट अगर पास हो तो बिना किसी डेविएशन के सीधे निकल जाएगी। जैसे ये डायग्राम, जैसे ये डायग्राम। तो ये जो चीज है ना, ये थिन लेंस के लिए होता है। थिक लेंस में आपका डेविएशन होता है, लेकिन चिंता करने की बात नहीं है, अपन को जो पढ़ना है वो थिन लेंस को पढ़ना है। तो आपको तो बस यही ध्यान रखना है कि optical centre is that point through which any rays pass undeviated. ठीक है, मतलब ये और ये वाला। ठीक है, तो ये कहानी होती है ऑप्टिकल सेंटर की। Is it clear? ठीक है, चलें अब हम आगे बढ़ते हैं। Focus of convex and concave lens. चलो ध्यान से देखना आप लोग यहां पर देखो, फोकस ऑफ लेंस। तो यहां पर देखें आप ध्यान से, ये कॉन्वेक्स है, ये कॉन्केव है। तो आपको पता होगा कि यहां पर क्योंकि दो सरफेस होते हैं तो इसके दो फोकस होते हैं। ठीक है, एक फोकस यहां पर होगा, इसे F1 बोल दिया मैंने, एक फोकस यहां होगा जिसे मैंने F2 बोल दिया मैंने। ठीक है कि नहीं है? लेकिन इन दोनों फोकस में कोई एक मेन फोकस होगा। ठीक है, तो मेरी बात को सुनना ध्यान से, कौन सा होगा मेन फोकस? सुनो, कॉन्वेक्स लेंस की अगर हम बात करें, ठीक है, तो उसमें जितने भी पैरेलल रेज ऑफ लाइट आती है प्रिंसिपल एक्सिस के, वो सब के सब रिफ्रैक्शन के बाद एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कन्वर्ज होती हैं ऑन the principal axis. तो जिस पॉइंट पे ये कन्वर्ज होती हैं ऑन the principal axis, उस पॉइंट को हम कहते हैं मेन फोकस। है कि नहीं? तो फोकस क्या होगा? It is that point on principal axis where the parallel rays of light with principal axis converge after refraction. तो इन दोनों में ये वाला हो जाएगा ना मेन फोकस, मतलब ऑब्जेक्ट के अदर साइड वाला होगा मेन फोकस। वही अगर रेज राइट से आती तो इस पॉइंट पे आके मीट करती, तो उस केस में F1 क्या हो जाता मेन फोकस, है कि नहीं? तो जनरली हम लोग ऑब्जेक्ट को कहां रखते हैं? लेफ्ट में रखते हैं, तो यहां पर राइट वाला क्या हो जाएगा main focus. Is it clear? ठीक है, और इसका फोकल लेंथ कितना, फोकल लेंथ का साइन क्या होगा? पॉजिटिव होगा, क्योंकि आपको मालूम है ऑब्जेक्ट साइड नेगेटिव साइड होता है, तो अगर यहां ऑब्जेक्ट है तो ये नेगेटिव साइड, तो ये पॉजिटिव साइड, तो फोकल लेंथ क्या होगा? पॉजिटिव होगा।
है कि नहीं? तो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा। ठीक है, अब आओ कॉन्केव लेंस की बात करते हैं। आपको पता तो है ये चीज कि कॉन्केव लेंस क्या होता है, डाइवर्जिंग लेंस होता है। ये रे, रेस को डाइवर्ज करता है आफ्टर रिफ्रैक्शन। ठीक है, चलो देखो यहां पर ध्यान से क्या हुआ। अब क्योंकि यहां पर भी दो सरफेस हैं, दो फोकस होंगे, एक फोकस ये होगा, इसे F1 बोल दो, एक फोकस यहां पर भी होगा, इसे F2 बोल दो। ठीक है, लेकिन इन दोनों में कोई एक मेन फोकस होगा। ठीक है, तो कौन सा होगा मेन फोकस, सुनना ध्यान से। जब सारी parallel rays of light principal axis के अगर वो रिफ्रैक्ट होती हैं तो वो डाइवर्ज होती हैं। तो ये देखो, ये parallel ray of light diverge हुई है कि नहीं, ये पैरेलल रे ऑफ लाइट ये भी डाइवर्ज हुई। ठीक है, अब देखो जब इनको प्रोड्यूस किया गया तो ये सारे मीट कर रहे हैं इस पॉइंट पर, मतलब ये वाला क्या हो जाएगा, main focus of this concave lens. ठीक है, मतलब इसके अकॉर्डिंग ही हम लोग साइन यूज करेंगे। ठीक है, वहीं अगर रेज यहां से आती पैरेलल तो ये डाइवर्ज होती, प्रोड्यूस करने के बाद यहां पर मीट करती, तो फिर ये हो जाता मेन फोकस। ठीक है कि नहीं है? लेकिन अभी जो डायग्राम में गिवन है उसमें ये वाला है आपका मेन फोकस। ठीक है, अब बताओ यहां पर फोकल लेंथ का साइन क्या होगा, नेगेटिव। क्यों? क्योंकि इसका फोकस ऑब्जेक्ट साइड में ही लोकेट कर रहा है, और ऑब्जेक्ट साइड क्या होता है, नेगेटिव साइड होता है। तो यहां पर फोकल लेंथ क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो कॉन्वेक्स का focal length positive and concave का फोकल लेंथ नेगेटिव। चलें अब हम देखते हैं यहां पर साइन कन्वेंशन जो यूज करना है अपन को आगे आने वाले न्यूमेरिकल्स में। ठीक है, तो यहां पर ध्यान देना आप लोग, यह है आपका साइन कन्वेंशन, ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है पहले। ठीक है, बस इसको एक बार रिकैप कर रहे हैं। देखो पहला क्या है कि जितने भी आप डिस्टेंसेस लोगे सबको कहां से मेजर करोगे आप, ऑप्टिकल सेंटर से मेजर करोगे। ठीक है, आप लोगों ने मिरर में क्या देखा था, सारे डिस्टेंसेस कहां से लिया था आपने, पोल से। लेंस के केस में कहां से लोगे आप, ऑप्टिकल सेंटर से लोगे, है कि नहीं? तो all distances are measured from optical centre. दूसरा क्या कन्वेंशन, अगर आपका direction of measurement incident ray के अलोंग है तो उस मेजरमेंट को आप पॉजिटिव लोगे, और अगर आपका direction of measurement incident ray के ऑपोजिट है तो उसे क्या लोगे आप, नेगेटिव लोगे। ठीक है, देखो the distance measured along direction of incident ray taken as positive and vice versa, मतलब उसका उल्टा। ठीक है, लेकिन मैं यहां पर आपको कहूंगा कि आप बस ये देखो कि जिस तरफ ऑब्जेक्ट होगा वो नेगेटिव साइड होगा, है ना। मतलब जिस तरफ ऑब्जेक्ट है वहां पर जो जो चीजें होंगी वो सब नेगेटिव होंगी और उसके ऑपोजिट में जो होंगी वो सब पॉजिटिव होंगी। ठीक है, ये कन्वेंशन है, लेकिन ऐसे ध्यान रखोगे तो ज्यादा आसानी होगी आपके लिए। क्लियर है? Okay, and now third convention क्या है? The height above principal axis taken as positive and height below principal axis taken as negative, है कि नहीं? ठीक है, तो ये आपके थे साइन कन्वेंशन। आप लोग इसको नोट कर लें पहले, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलें, हो गया नोट। अब देखते हैं अपन next topic, that is image formation by concave and convex lens. उसमें जो रूल्स इस्तेमाल होंगे उनके बात करते हैं हम लोग। ठीक है, चलें ध्यान देना आप लोग यहां पर। ये आपके कॉन्वेक्स के रूल्स हैं, ये आपके कॉन्केव के रूल्स हैं। तो बड़ा सिंपल सिंपल रूल्स हैं। ठीक है, एक बार अपन रिकैप करते हैं इसको जल्दी से। देखो, अगर कोई इंसिडेंट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रहा है तो बिना किसी डेविएशन के सीधे निकल जाएगा। ठीक है, ओके। अब देखो, अगर कोई इंसिडेंट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पास होगा। ठीक है, अगर कोई इंसिडेंट रे फोकस से पास हो रहा है तो रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा। ठीक है, तो ये तीन रूल्स होते हैं कॉन्वेक्स लेंस के लिए। अब देखते हैं कॉन्केव लेंस। तो कॉन्केव लेंस में भी जो पहला रूल है वो बिल्कुल सेम है, ऐसा कि ऑप्टिकल सेंटर से जाएगा सीधे निकल जाएगा। ठीक है, लेकिन अब यहां पर सेकंड और थर्ड रूल पे फोकस करें। देखो, अगर इंसिडेंट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो वो डाइवर्ज होगा और इस तरीके से डाइवर्ज होगा कि जब प्रोड्यूस करेंगे तो वो फोकस पे आके मीट करे, है कि नहीं? ठीक है, अगर कोई इंसिडेंट रे फोकस के अलोंग मूव कर रहा है, ठीक है, मतलब इस इंसिडेंट रे की इच्छा है कि मैं इस फोकस को जाके हिट करूं, लेकिन ये जो लेंस है वो इसको डाइवर्ज कर देगा पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, है कि नहीं? तो ये आपके तीन रूल्स थे कॉन्वेक्स में और कॉन्केव में। अब इनका इस्तेमाल करके अपन को फटाफट देखना है image formation by convex lens and for concave lens. ठीक है, जल्दी करते हैं, देखो ध्यान से यहां पर आप लोग देखें, image formation by convex lens. ठीक है, यहां पर टोटल अपन को छह केसेस देखने हैं। ठीक है, चलो शुरू करते हैं अपन यहां पर। पहला, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर है तो इमेज कहां बनेगी, उसका पोजीशन क्या होगा, उसका नेचर क्या होगा। मतलब इन पूरे छह केसेस में अपन को यही बात करनी है। ठीक है, ऑब्जेक्ट के डिफरेंट पोजीशंस पे इमेज कहां बनेगी, उसका साइज क्या होगा, उसका नेचर क्या होगा। ठीक है, चलो देखो, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो वहाँ से रेज कैसी आती हैं? पैरेलल। तो मैंने मान लिया कि वो जो रेज आ रही हैं वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही हैं। तो आप बताओ, अगर इंसिडेंट रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं तो वो रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पास होती हैं, मतलब सारे रेज फोकस पे आके मीट कर रही हैं, मतलब यहाँ पर इमेज कहाँ पर बनेगा? फोकस पे बनेगा। ठीक है, इसका साइज क्या होगा? हाईली डिमिनिश्ड, बहुत छोटी इमेज, और इसका नेचर क्या होगा? रियल एंड इन्वर्टेड, है कि नहीं? ठीक है, चलो अब हम देखते हैं नेक्स्ट केस। अगर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है कहाँ पर, चलो इसको नहीं इसको देख लेते हैं, ये वाला ऐसा फिर ऐसा देखेंगे अपन। ठीक है, चलो अब क्या किया, ऑब्जेक्ट को करीब लेके आए। ठीक है, मतलब अब ऑब्जेक्ट विजिबल होगा आपको, लेकिन अभी भी वो 2F के बियॉन्ड में है। अच्छा, यहाँ पर हम लोग C, C1, C2 ना यूज करके हम लोग 2F1, 2F2 use करेंगे हम लोग। ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर का इस्तेमाल नहीं करते हम लोग यहाँ पर, F एंड 2F का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, चलो ध्यान देना, अगर ऑब्जेक्ट 2F1 के बियॉन्ड में है, ठीक है, तो ये देखो पैरेलल रे फोकस से पास, ये ऑप्टिकल सेंटर वाला सीधे निकल गया। तो आप बताओ इंटरसेक्शन कहाँ पर हो रहा है? यहाँ पर हो रहा है इंटरसेक्शन। तो ऑब्जेक्ट अगर 2F1 के बियॉन्ड में है तो इमेज बन रही है F2 और 2F2 के बीच में। ठीक है, चलो मतलब बियॉन्ड में ऑब्जेक्ट है तो बिटवीन में इमेज बनेगी और इमेज छोटी बनेगी। ठीक है, और यहाँ पर उसका नेचर क्या होगा? रियल एंड इन्वर्टेड होगा। ठीक है, चलो अब मैंने ऑब्जेक्ट को और करीब कर दिया, मतलब 2F1 पे कर दिया मैंने ऑब्जेक्ट को। देखो अगर ऑब्जेक्ट 2F1 पे है तो इमेज भी 2F2 पे ही बनेगी। ठीक है, ध्यान देना आप लोग यहाँ पर, पैरेलल फोकस से पास, ऑप्टिकल सेंटर वाला सीधे निकल गया। तो आप बताओ इंटरसेक्शन कहाँ हो रहा है? जस्ट 2F2 के नीचे, मतलब इमेज का पोजीशन 2F2 होगा और जो साइज ऑब्जेक्ट का था वही साइज इमेज का भी होगा और नेचर होगा रियल एंड इन्वर्टेड। भाई इन सब में रियल इन्वर्टेड इमेज क्यों बन रही है? क्योंकि एक्चुअल इंटरसेक्शन हो रही है रिफ्रैक्टेड रे की, तो रियल इमेज बनेगी ही बनेगी, और जो इमेज रियल होती है वो इन्वर्टेड भी होती है, है कि नहीं? चलो अब मैं ऑब्जेक्ट को और करीब लाऊँगा, अब मैं लेके आ जाऊँगा बिटवीन 2F1 and F1। देखो यहाँ पर ध्यान से, ऑब्जेक्ट रखा है बिटवीन 2F1 and F1, ठीक है, तो ये देखो पैरेलल फोकस से पास, ऑप्टिकल सेंटर वाला सीधे निकल गया। आप बताओ यहाँ पर इंटरसेक्शन हो रहा है इसका, है कि नहीं? ठीक है, तो यहाँ पर देखो इमेज बहुत बड़ी बन रही है और बियॉन्ड में बन रही है 2F2 के। ठीक है, और नेचर क्या होगा इसका? रियल एंड इन्वर्टेड। तो इन चारों केसेस में आपने देखा कि इमेज का नेचर क्या है? रियल एंड इन्वर्टेड है। ठीक है, ओके, अब देखो ध्यान से पांचवा केस देखो, देखो फिफ्थ केस, अब मैं ऑब्जेक्ट को और करीब लेके आ गया, कहां पर लेके आ गया, फोकस पे लेके आ गया मैं, ठीक है। ये देखो ऑब्जेक्ट फोकस पे है, F1 पे है, पैरेलल तो फोकस है पास, ऑप्टिकल सेंटर वाला सीधे निकल गया। अब आप यहां पर ध्यान से देखें, यहां पर दोनों रिफ्रैक्टेड रे आपस में पैरेलल है कि नहीं, ठीक है। तो हम ये मान लेते हैं कि ये पैरेलल रेज इंफिनिटी पे जाके मीट करेंगे, ठीक है। तो हम यहां पर एज्यूम कर लिया हमने इंफिनिटी पर मीट करेंगे, मतलब इमेज कहां पर बनेगी, इंफिनिटी पे बनेगी इमेज। तो इमेज फॉर्म्ड एट इंफिनिटी, और जब इमेज बनेगी इंफिनिटी पे तो बहुत बड़ी इमेज बनेगी, हाईली मैग्नीफाइड इमेज बनेगी, ठीक है, और उसको हम रियल एंड इन्वर्टेड मानेंगे, ठीक है कि नहीं है, क्लियर है। तो ये हो गया आपका fifth case. Now sixth case which is the exception case, और एग्जाम के लिए ये फेवरेट केस है, ठीक है, ध्यान देना आप लोग यहां पर। देखो अब मैं ऑब्जेक्ट को और करीब ले गया, मैं लेके आ गया ऑब्जेक्ट को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में। तो ये देखो ये आपका ऑब्जेक्ट है ए बी, ये आपका पैरेलल फोकस के पास, ऑप्टिकल सेंटर वाला सीधे निकल गया। अब ये दोनों रिफ्रैक्टेड रे दूर जा रही हैं, तो इनको प्रोड्यूस करने पे मीटिंग पॉसिबल है ना यहां पर, तो इनको प्रोड्यूस करने पे मीटिंग यहां पर हो रही है। तो आप बताओ यहां पर जो इमेज है वो क्या है, आपका वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज है, क्योंकि प्रोड्यूस करने से बनी है, है कि नहीं, और इमेज की साइज बड़ी है ना, ठीक है कि नहीं है, ओके। चलो तो यहां पर इमेज वर्चुअल इरेक्ट, साइज बड़ी है और इसका पोजीशन क्या है, सेम साइड एज ऑब्जेक्ट, जिस तरफ ऑब्जेक्ट है उसी तरफ इमेज बनी है। तो ये थे टोटल छह केसेस जिसमें अगर मैं कंक्लूड करूं तो सारे केसेस में इमेज का नेचर था रियल एंड इन्वर्टेड, सिर्फ एक केस को छोड़ के वो ये वाला, जब ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा हुआ है, इनको छोड़ के सब में रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बन रही है, ठीक है। तो ये था आपका कॉन्वेक्स लेंस के थ्रू इमेज फॉर्मेशन। अब हम बात करते हैं कॉन्केव लेंस के थ्रू इमेज का फॉर्मेशन, ठीक है। चलो देखते हैं भाई, अपन यहां पर बिल्कुल क्विक रिकैप कर रहे हैं, क्विक, तो मैं हर चीज यहां पर लिख नहीं रहा हूं, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, आपको याद दिला रहा हूं बेसिकली, ठीक है। चलो अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, image formation by concave lens. देखो कॉन्केव लेंस में जो इमेज फॉर्मेशन हमें देखनी है वो सिर्फ दो केसेस में देखनी है, एक जब ऑब्जेक्ट रखा होगा इंफिनिटी पर और एक जब ऑब्जेक्ट रखा होगा इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पर भी रखा हो।
ठीक है, चलो देखते हैं। अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो वहां से रेस कैसी आती हैं? पैरेलल आती हैं। तो मैंने मान लिया कि वो रेस किसके पैरेलल है? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। ठीक है, तो ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, तो आपको मालूम है ये डाइवर्ज होती हैं। ठीक है, और डाइवर्जिंग रेस को जब तुम प्रोड्यूस करोगे तो उनकी मीटिंग फोकस पे होगी ना। ठीक है, मतलब यहां पर वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगा, फोकस पे बनेगा और साइज बहुत छोटी होगी। ठीक है कि नहीं है? ओके, तो ये है आपका पहला केस। नाउ अब दूसरा केस, ऑब्जेक्ट इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं भी रखा हो, लेकिन तुम्हारे मन में सवाल उठेगा सर कहीं भी मतलब कहां पर? क्या ये फोकस के पहले होना चाहिए या 2F के पहले होना चाहिए या इनके बीच में होना चाहिए, कहां पर? आपने तो सिर्फ ये बोल दिया कि इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पर भी, तो मैंने कहा बिल्कुल सही, कहीं भी रख दो तुम, चाहे तुम बियॉन्ड में रख दो 2F के या बिटवीन में रख दो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, चलो मेरी बात को सुनना। यहां पर जो डायग्राम है उसमें ऑब्जेक्ट है फोकस और 2F के बीच में, आप इस ऑब्जेक्ट को यहां पर भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, सुनना ध्यान से, बस यहां पर सुनते आना। देखो अभी ये ऑब्जेक्ट है, पैरेलल गया, डाइवर्ज हुआ, प्रोड्यूस करेंगे, फोकस से मीट करेंगी। ठीक है, अब ये देखो आपका ऑप्टिकल सेंटर से गया, सीधे निकल गया, तो ये रिफ्रैक्टेड रे का प्रोड्यूस और ये रिफ्रैक्टेड रे का प्रोड्यूस यहां पर इंटरसेक्ट हो रहा है ना। ठीक है, तो इमेज बनेगी वर्चुअली और बनेगी between optical centre and focus बनेगी, है कि नहीं? तो छोटी इमेज है, ठीक है, वर्चुअल इरेक्ट है और बन रही है ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस के बीच में। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, मैं क्या कह रहा हूं, ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और इंफिनिटी के बीच में कहीं भी रखा हो, कहीं भी रखा हो, इमेज बनेगी हमेशा छोटी ही और ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में ही बनेगी। थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है ये, लेकिन फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ही बनेगी ये, चाहे कुछ भी हो जाए, है कि नहीं? तो for all the positions between optical centre and infinity, image formed at या image formed between optical centre and focus, and image always small and it is always virtual and erect, है कि नहीं? ठीक है, तो ये आपके सिंपल से दो केसेस थे कॉन्केव लेंस को लेकर के। ये जो चीजें हैं ना, ये जो हम पढ़ रहे हैं रूल्स एंड जो इमेज फॉर्मेशन, ये तो आप लोगों ने 10th class में ही पढ़ा होगा ना यार। तो यहां पर हम इसको रिकैप कर रहे हैं, मालूम क्यों रिकैप कर रहे हैं? ठीक है, तुम बोलोगे सर ये तो हमने पढ़ा हुआ है सब कुछ, लेकिन मैं आपसे कहता हूं कि जब तुम इसका न्यूमेरिकल सॉल्व करने जाओगे ना, तो ये रे डायग्राम ही है जो आपको हेल्प करेगा उसका आंसर निकालने में शॉर्टकट तरीके से।
या फिर तुम अपने आंसर को क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो कि हाँ ये यहां जो मेरा आंसर निकला है वो सही है, ठीक है। और जब तुम आगे इसकी इस टॉपिक पे जब न्यूमेरिकल्स करते हो, combination of lens and mirror या कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, वहां पर ये रे डायग्राम्स बहुत काम किया, बहुत काम आती हैं, है कि नहीं? तो है पुरानी चीज बट बहुत यूजफुल है, इसलिए हम इसको रिकैप कर रहे हैं इसको। Is it clear? ठीक है, चलो अब हम बात करेंगे नेक्स्ट कुछ टर्म्स को लेके बात करेंगे, that is lens formula. ये फॉर्मूला है आपका लेंस फॉर्मूला, ठीक है। लेंस फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा, lens formula, that is one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ठीक है। यहां पर एफ क्या होता है, फोकल लेंथ, वी क्या होता है, इमेज डिस्टेंस, you क्या होता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और ये सारे डिस्टेंसेस कहां से ली जाती हैं, ऑप्टिकल सेंटर से ली जाती हैं, ठीक है। तो आप इसमें यू, वी, एफ में कोई भी दो चीज आपको पता होगा, उसको आप पुट करेंगे साइन कन्वेंशन के साथ, तो आपको तीसरी चीज मिल जाएगी, ठीक है। तो ये है आपका लेंस फॉर्मूला जिसका डेरिवेशन होता है, लेकिन डेरिवेशन के लिए आप लोगों को आ, सत्यम सर का जो वीडियो है वो आप लोग को देखना है, ठीक है। वहां पर आपको इसका डेरिवेशन मिल जाएगा, ठीक है। मैं यहां पर इस quick revision में किसी का भी डेरिवेशन नहीं करूंगा, ठीक है, सिर्फ मैं फॉर्मूला बताऊंगा, ठीक है, ताकि अपन को सिर्फ एक बार रिकैप हो जाए, ताकि हम एग्जाम्पलर क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए। Is it clear? ठीक है, चलें अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या चीज है। देखो लेंस मेकर फॉर्मूला, हर बार ये फॉर्मूला, फॉर्मूला को फॉर्मेशन लिखा हुआ, ये फॉर्मूला है लेंस मेकर फॉर्मूला, ठीक है। क्या होता है ये लेंस मेकर फॉर्मूला, सुनना ध्यान से, यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, ठीक है। इसका बहुत ही वाइड एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा न्यूमेरिकल में, ठीक है। चलें ध्यान देना आप लोग यहां पर, reciprocal of focal length is equal to, ये क्या है, ये है refractive index of lens with respect to surrounding, ठीक है कि नहीं है, ध्यान देना। ये एल का मतलब लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, और एस का मतलब सराउंडिंग के रेस्पेक्ट में। आप बताओ ये कॉन्वेक्स लेंस है, मान लो एयर में है, तो आपका सराउंडिंग मीडियम क्या हो जाएगा, एयर हो जाएगा, तो हम कहेंगे refractive index of lens with respect to air.
हाँ है ना? ठीक है, चलो, मतलब उसे हम एब्सोल्यूट बोल देंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अगर आपका सराउंडिंग में एयर है तो, है कि नहीं? लेकिन अगर मान लो उसको तुमने पानी में डाल दिया तो वहां पर सराउंडिंग मीडियम क्या हो जाएगा? वाटर हो जाएगा। तो वहां पर हम लेंगे refractive index of lens with respect to water लेंगे हम, है कि नहीं? तो चलो ठीक है, तो reciprocal of focal length equal to refractive index of lens with respect to surrounding minus one into one upon R one minus one upon R two. भाई आर वन are to मालूम है ना क्या होता है? Radius of two surfaces. आपको पता है कि लेंस के जो दोनों सरफेस होते हैं, जरूरी नहीं है कि उनका रेडियस सेम हो, रेडियस अलग-अलग हो सकते हैं, तो वो रेडियस आपको पुट करना है with the help of sign convention. ठीक है, तो इस फॉर्मूले से आप निकाल सकते हैं focal length. Is it clear? ठीक है, यहां पर आप फोकल लेंथ सीधे रेडियस का हाफ करके नहीं निकालोगे। आपने मिरर में निकाला था कि रेडियस का हाफ कर दो, फोकल लेंथ मिल जाएगा, लेकिन यहां पर नहीं। ठीक है, मैं यहां पर आपको यही बता दूं कि आपने मिरर में यह देखा था कि मिरर का फोकल लेंथ कभी चेंज नहीं होता, तुम उसको किसी भी मीडियम में डाल दो, लेकिन जो आपका लेंस है उसका फोकल लेंथ चेंज होता है अगर आप सराउंडिंग मीडियम को चेंज करते हो। मतलब अगर पानी में डाल दोगे तो उसका फोकल लेंथ अफेक्ट हो जाएगा लेंस का, क्योंकि वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर डिपेंड कर रहा है, है कि नहीं? ठीक है, चलें, तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, इसका डेरिवेशन भी होता है। तो मैं फिर से कह रहा हूं कि आप लोग सत्यम सर का वीडियो देखें, ठीक है, उसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसका डेरिवेशन जरूर देखना। ठीक है, ओके, चलो अब हम आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्या है देखो। अब जो आपका नेक्स्ट है that is magnification. Magnification मतलब सिंपल एक ऐसा नंबर जो हमें यह बताता है कि इमेज का साइज कितना टाइम्स है ऑब्जेक्ट के साइज के मुकाबले। मतलब मैग्निफिकेशन एक कंपैरिजन नंबर हो गया ना यार, ठीक है कि नहीं है? तुम बताओ मैग्निफिकेशन की वैल्यू अगर मान लो थ्री है, मतलब इमेज ट्रिपल साइज का है ऑब्जेक्ट के मुकाबले। मैग्निफिकेशन अगर मान लो वन बाय थ्री है तो हम कहते हैं कि इमेज वन थर्ड है ऑब्जेक्ट के मुकाबले, मतलब छोटी इमेज है। मैग्निफिकेशन अगर वन होगा तो हम कहेंगे इमेज का साइज सेम है एज ऑब्जेक्ट। तो magnification is just a comparison number ना between size of image and size of object. ठीक है, चलो अब यहां पर अपन को बात करनी है दो टाइप के मैग्निफिकेशन की, that is what is linear magnification and what is longitudinal magnification. ठीक है, तो अभी यहां पर आपको जो दिख रहा है that is linear magnification. ठीक है, लीनियर मैग्निफिकेशन मतलब हमें हाइट के टर्म्स में बात करनी है, हाइट के टर्म्स में मतलब ऑब्जेक्ट अगर प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलरली प्लेस्ड है ठीक है कि नहीं है? तो उस केस में जो आप मैग्निफिकेशन डिस्कस करोगे वो होगा लीनियर मैग्निफिकेशन। वहीं अगर आपने ऑब्जेक्ट को प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग प्लेस कर दिया, ठीक है, वहां पर जो आप मैग्निफिकेशन देखोगे कॉल्ड एज लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन, है कि नहीं? तो लीनियर मैग्निफिकेशन जो है ना, इसको आप लोग ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन भी बोल सकते हो। ट्रांसवर्स मतलब मैंने बोला perpendicular to principal axis object को प्लेस करना होगा आपको, ठीक है, ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन, ठीक है। चलो तो ध्यान देना ये क्या होता है लीनियर मैग्निफिकेशन। देखो m is equal to, मैंने कहा ना ये कंपैरिजन नंबर है, तो ऑब्वियस सी बात है ये रेशियो होगा किसका, size of image to size of object, है कि नहीं? और इसको अगर हम डिस्टेंस के टर्म्स में लिखें तो यहां पर होना चाहिए v upon u, ये v upon u होगा, है कि नहीं? ठीक है, आपने मिरर में देखा था माइनस v upon u, यहां पर होता है सिंपल v upon u, ठीक है कि नहीं है? V is image distance, u is object distance. फिर अगर आप बाय यूजिंग लेंस फॉर्मूला, अगर आप यहां पर v को रिप्लेस करते हो in terms of u and f, तो फॉर्मूला बन जाता है f upon u plus f, ये भी फॉर्मूला होता है। वहीं फोकल लेंथ और इमेज डिस्टेंस के टर्म्स में फॉर्मूला क्या होता है, f minus v upon f, है कि नहीं? तो ये होते हैं मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले, ठीक है, कौन से वाले? लीनियर मैग्निफिकेशन के। Is it clear? ठीक है, फिर मैंने यहां पर वही चीज लिखी है जो मैंने अभी आपसे कहा था कि मैग्निफिकेशन अगर वन से ज्यादा हो तो इमेज मैग्नीफाइड होगी, अगर वन से कम हो इमेज डिमिनिश्ड होगी, छोटी होगी। अगर मैग्निफिकेशन वन हो तो इमेज सेम साइज का होगा एज ऑब्जेक्ट, ठीक है। चलो अब यहां पर साइन को लेके भी कहानी होती है कि अगर मान लो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है मतलब इरेक्ट इमेज होगा, है कि नहीं? और यहां पर देखो इरेक्ट इमेज है मतलब वर्चुअल में होता है इरेक्ट, तो अगर m positive है तो इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट होगी। वहीं अगर आपका मैग्निफिकेशन नेगेटिव है तो इमेज क्या होगा, इन्वर्टेड होगा, ठीक है, मतलब रियल होगा, तो रियल एंड इन्वर्टेड इमेज होगी, है कि नहीं? ठीक है, चलो तो ये कहानी है मैग्निफिकेशन को लेकर के, कौन सी वाली, लीनियर मैग्निफिकेशन। अब हम बात करते हैं कौन सा वाला, आपका लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन। देखो ध्यान से आप लोग यहां पर, ये रहा आपके सामने लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन। देखो लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन है ना। अब यहां पर जो फॉर्मूला दिख रहा है आपको, M is equal to I by O, मतलब size of image to size of object, ये तो सेम फॉर्मूला रहेगा जो पहले था, यहां भी वही रहेगा। क्यों? क्योंकि ये तो डेफिनेशन है कि ratio of size of image to size of object. लेकिन जो डिस्टेंस वाला फॉर्मूला है ना, उसमें थोड़ा बदलाव आएगा। ठीक है, देखो क्या कहानी है। तुम बताओ, अगर मान लो ये कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, अगर ऑब्जेक्ट को तुम ऐसे प्लेस करते हो, मैं अलग कलर से शो करता हूं आपको, मान लो तुमने ऑब्जेक्ट को ऐसे प्लेस किया है, अलोंग प्रिंसिपल एक्सिस तुमने प्लेस किया है, तो आप बताओ ये आपका ऑब्जेक्ट ए बी है, है कि नहीं? तो तुम ये बताओ देख करके, इसकी जो इमेज बनेगी वो इधर बनेगी तो इन्वर्टेड बनेगी, मतलब इस ऑब्जेक्ट का जो दूर वाला पोर्शन है, दूर वाला जो एंड है, उसकी इमेज पास बनेगी, है कि नहीं? और जो पास में ऑब्जेक्ट है, जो पास वाला एंड है, उसकी इमेज दूर बनेगी, है कि नहीं? तो आप बताओ देख करके यहां पर ये ए बी ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो इसकी इमेज कैसी बनेगी यहां पर? ये मान लो आपका डिस्टेंस u1 है, ये वाला आपका u2 है, है कि नहीं? तो आप बताओ जो u1 है ये दूर है, तो इसकी इमेज क्या होगी? पास। तो ये आपका होगा मान लो ए डैश, है कि नहीं? ठीक है, अब बताओ ये जो आपका एंड पास में है उसकी इमेज क्या होगी? दूर होगी। तो ये देखो आप, ये इमेज बनी आपकी बी डैश, है कि नहीं? आप देखो यहां पर ध्यान से, ये हो गया आपका इमेज का साइज, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान से आप लोग यहां पर ये देखो, u1 के करस्पॉन्डिंग क्या होगा? V1 होगा, है कि नहीं? और यहां पर u2 corresponding क्या होगा? V2 होगा, है कि नहीं? तो आप बताओ अगर मुझे साइज लिखनी होगी, इमेज का साइज अपॉन ऑब्जेक्ट का साइज, तो हम यहां पर क्या करेंगे? हम यहां पर क्या करेंगे? U1 और u2 का डिफरेंस लेंगे तो वो होगा ऑब्जेक्ट का साइज, और यहां पर v1 और v2 का डिफरेंस लेंगे तो वो होगा इमेज का साइज। तो आप बताओ यहां पर फॉर्मूला क्या बन गया? V2 minus V1 upon U2 minus U1, है कि नहीं? ठीक है, मतलब यहां पर आपको ऑब्जेक्ट के दोनों एंड का इमेज देखना होगा, ठीक है कि नहीं है? तो दोनों एंड का जो इमेज होगा, उनके जो, उनका जो डिफरेंस होगा, that is the size of image, ठीक है। और यहां पर ऑब्जेक्ट का जो दोनों एंड होगा, उनका जो डिस्टेंस होगा ऑप्टिकल सेंटर से, उनका डिफरेंस क्या होगा? ऑब्जेक्ट का साइज। तो इमेज का साइज अपॉन ऑब्जेक्ट का साइज।
है कि नहीं? ठीक है, तो ये हो गया आपका लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन। अब मेरी बात को सुनो ध्यान से, ठीक है। देखो यहां पर अगर वो ऑब्जेक्ट बहुत स्मॉल है, मतलब आपने उसको रखा हुआ है प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग ही, लेकिन अगर वो बहुत स्मॉल ऑब्जेक्ट है, बहुत स्मॉल ऑब्जेक्ट है, है कि नहीं, तो उस केस में क्या होगा, बहुत स्मॉल अगर ऑब्जेक्ट हुआ तो क्या होगा कहानी वहां पर, आपका जो V2 minus V1 है वो बहुत स्मॉल होगा, ठीक है। तो उस केस में हम लोग यहां पर मैग्निफिकेशन लेते हैं dv upon du, ठीक है। अगर बहुत स्मॉल ऑब्जेक्ट हुआ तो यहां पर अब ये du हो जाएगा ना, स्मॉल चेंज होगा, स्मॉल चेंज, ठीक है। तो फॉर स्मॉल ऑब्जेक्ट मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है derivative of v with respect to u, है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे, one upon f is equal to one upon v minus one upon u से अगर आप dv by du निकालोगे ना तो उसका फॉर्मूला आएगा v upon u का होल स्क्वायर, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, one upon f equal to one upon v minus one upon u को डिफरेंशिएट करना होगा विद रिस्पेक्ट टू you, तो वहां से आपको मिलेगा dv by du की वैल्यू v upon u का होल स्क्वायर। और फिर अगेन लेंस फॉर्मूला से तुम यहां पर चेंज करके इसको तुम u और f के टर्म्स में लिख सकते हो और v और f के टर्म्स में लिख सकते हो आप, है कि नहीं। तो ये जो फॉर्मूला है ये होगा for small object placed along principal axis, is it clear? लेकिन अगर मान लो वो अच्छा खासा ऑब्जेक्ट है और प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग रखा हुआ है, तो तुम क्या करना, अलग से दोनों एंड की इमेज का पोजीशन निकालना, उनका डिफरेंस निकालना, ठीक है, और फिर ऑब्जेक्ट के दोनों एंड का जो डिस्टेंस है उनका डिफरेंस निकालना और फिर उनका रेशियो निकाल के मैग्निफिकेशन निकलेगा। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये कहानी हो गई आपकी लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन की, है ना। तो जल्दी से आप लोग इसको नोट कर लें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलें, हो गया नोट। अब देखिए आप लोग यहां पर नेक्स्ट क्या है, magnification of combination of lens, मतलब एक से ज्यादा लेंस अगर कंबाइंड हो, ठीक है, तो नेट मैग्निफिकेशन कैसे मिलेगा। मेरी बात को सुनना ध्यान से, यहां पर यह बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है फॉर कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस, ठीक है, सुनना ध्यान से। क्या होता है, अगर मान लो दो लेंस है, ठीक है, दो लेंस है मान लो, ठीक है, जैसे मान लो यहां पर है आपका, ये आपका एक कॉन्केव है, सॉरी कॉन्वेक्स है, और ये आपका कॉन्केव है, ये दोनों कोएक्सियली प्लेस्ड हैं, है कि नहीं। अब देखो मान लो ऑब्जेक्ट यहां पर है, ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो अब बताओ यहां से रेज निकलेंगी ऐसे, है कि नहीं? अब मेरी बात को सुनना, यहां पर क्या होता है कहानी। ये वाला लेंस जो इमेज बनाएगा, ठीक है, वो इमेज इसके लिए क्या होगा? ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। और ये जो बनाएगा image, that is called as final image, ठीक है। तो जब भी कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस होता है, ठीक है, एक लेंस के द्वारा जो इमेज होती है वो दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट होती है, फिर उसकी इमेज तीसरे के लिए ऑब्जेक्ट होगी, एंड सो ऑन, ठीक है, फिर जाके आपको फाइनल इमेज मिलता है। तो मान लो इसने मैग्नीफाई किया होगा ऑब्जेक्ट को, उसका मैग्नीफिकेशन M1 है, इसने मैग्नीफाई किया होगा तो इसका मैग्नीफिकेशन M2 है, है कि नहीं? तो इसका नेट मैग्नीफिकेशन कितना होगा? That is M1 into M2। मतलब इंडिविजुअल लेंसेज का मैग्नीफिकेशन का जब मल्टीप्लिकेशन करोगे ना तो आता है कंबाइंड लेंस का मैग्नीफिकेशन। तो यहां पर आप देखें, net magnification equal to multiplication of magnification of individual lenses. Is it clear? ठीक है, सिंपल सा यहां पर कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। चलें अब आगे बढ़े हम लोग यहां पर। देखो अब हम देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या बोलता है इसके अंदर। फटाफट रिवाइज कर रहे हैं बेटा अपन यहां पर। चलो अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, relation between object and image speed, ठीक है। मतलब अगर मैंने कहा कि किसी लेंस के रेस्पेक्ट में अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है विद सम स्पीड, तो उसकी इमेज भी मूव करेगी ना विद सम स्पीड, ठीक है। तो अगर आपको ऑब्जेक्ट की स्पीड पता है और आपको निकालनी है इमेज की स्पीड, ठीक है, तो उसके लिए फॉर्मूला जो यूज होता है वो होता है velocity of image is equal to F upon U plus F का whole square into velocity of object. ये v, ये v, v not क्या है? वेलोसिटी का ऑफ ऑब्जेक्ट है ये। ये vi क्या है? वेलोसिटी ऑफ इमेज है ये, है कि नहीं? ठीक है, चलें तो ये फॉर्मूला है जिनसे आप निकाल सकते हो इमेज की वेलोसिटी। होगा क्या मालूम आपको? एक लेंस है, ठीक है, बोलेगा किसी इंस्टेंट पर वो ऑब्जेक्ट मान लो 10 सेंटीमीटर के दूरी पे है, तो u की वैल्यू आपको दे देगा वो इनिशियल, मतलब किसी इंस्टेंट का। अब बोलेगा वहां पर वो अब मूव करना शुरू किया विथ वेलोसिटी सम, ठीक है, मतलब आपको v not दे देगा वो, और पूछेगा कि बताओ इमेज की वेलोसिटी कितनी होगी उस इंस्टेंट पर, है कि नहीं? तो आप फटाफट वहां पर u f sign convention के साथ पुट करोगे और तुरंत आप निकाल लोगे इमेज की वेलोसिटी।
Is it clear? ठीक है, चलो ये हो गया आपका relation between speed of image and speed of object. Now अब देखो न्यूटन्स फॉर्मूला। न्यूटन्स फॉर्मूला क्या होता है? x1 into x two equal to F square. इसमें जो x1 होता है ये होता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और x2 होता है इमेज डिस्टेंस, लेकिन ये दोनों ही डिस्टेंस फोकस से होते हैं, है ना। ये दोनों ही डिस्टेंस कहां से होते हैं? फोकस से होते हैं। मेरी बात को सुनना ध्यान से आप लोग, यहां देखो ध्यान से, ये देखो x1 distance of object from first focus और x2 क्या होता है? Distance of image from second focus. जैसे मान लो ये आपका है, ये आपका कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, यहां देखो ध्यान से, ये उसका मान लो f1 है, ये f2 है, ठीक है। चलो मान लो ऑब्जेक्ट यहां पर है, ठीक है, मान लो इमेज यहां पर है, ठीक है। चलो तो आप बताओ x1 क्या होगा? ये वाला डिस्टेंस, ठीक है, और x2 क्या होगा? ये वाला डिस्टेंस, हाँ है ना। मतलब ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और इमेज का डिस्टेंस कहां से ली जाएगी? इस बार फोकस से ली जाएगी, ठीक है कि नहीं है। जो हम लोगों ने पढ़ा था लेंस फॉर्मूला, उसमें जो u और v था वो आपका जो डिस्टेंस था ऑब्जेक्ट और इमेज का वो ऑप्टिकल सेंटर से था, ठीक है। यहां पर ये जो डिस्टेंस होंगे वो कहां से होंगे? x1 x2 अपने फोकस से होंगे, है कि नहीं। तो उस केस में आपका फॉर्मूला हो जाएगा x1 into x two equal to F square. मतलब अगर डिस्टेंसेस गिवन हो फोकस से, ठीक है, तो हमें ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये कहानी हो गई आपकी न्यूटन्स फॉर्मूला की। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, देखते हैं यहां पर। Yes, that is power of lens. Power of lens, lens की ताकत, ठीक है। तो कैसी ताकत? मजबूत वाली ताकत ना, मेरी बात को सुनना ध्यान से। पावर ऑफ लेंस का मतलब होता है किसी भी लेंस की एबिलिटी टू कन्वर्ज और diverge the rays of light, ठीक है। मतलब मैंने कहा कि अगर कोई लेंस है उसकी पावर ज्यादा है, वो कॉन्वेक्स है मान लो, तो वो कन्वर्ज करेगा, ठीक है। तो अगर मान लो कॉन्वेक्स की पावर ज्यादा है, वो जल्दी कन्वर्ज कर देगा, है कि नहीं। अगर उसकी पावर कम है वो आराम से कन्वर्ज करेगा। तो जितनी ज्यादा पावर उतनी ज्यादा उसकी एबिलिटी कन्वर्ज की या डाइवर्ज की। कॉनकेव में बात करें तो डाइवर्जिंग की बात होगी, है ना। अगर कॉन्केव का पावर कम होगा आराम से डाइवर्ज करेगा, कॉन्केव का पावर ज्यादा होगा तुरंत डाइवर्ज करेगा, ठीक है। मतलब ability of lens to converge और diverge the rays of light is known as power of lens, ठीक है। एंड पावर ऑफ लेंस को हम लोग निकालते हैं बाय यूजिंग फॉर्मूला, बहुत सिंपल है, वन अपॉन एफ, और यहां पर फोकल लेंथ मीटर में होना चाहिए या हंड्रेड बाय एफ, लेकिन यहां पर एफ सेंटीमीटर में होना चाहिए, है कि नहीं। और पावर की यूनिट आपको पता है कि इसकी यूनिट क्या होती है, डायोप्टर होती है। Dioptre is the unit of power, है कि नहीं। और जो साइन फोकल लेंथ का होगा वही साइन पावर का भी होगा। मतलब कॉन्वेक्स का फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है तो उसका पावर भी पॉजिटिव होता है, कॉन्केव का फोकल लेंथ नेगेटिव होता है तो उसका पावर भी नेगेटिव होगा, है कि नहीं। तो ये आपका सिंपल टॉपिक था पावर ऑफ लेंस। अब हम शुरू करेंगे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट करना आप लोग यहां पर, देखें ध्यान से। देखो यहां पर सिर्फ मैंने टॉपिक लिखा हुआ है और ये पूरा ब्लैंक है, मुझे इस पे काम करना है आपके लिए, सुनना ध्यान से। लेंस इमर्स्ड इन मीडियम, मैंने अभी कुछ देर पहले कहा था ना कि अगर आप लेंस को किसी और मीडियम में अगर आप इमर्स करते हो, ठीक है, तो उसका फोकल लेंथ अफेक्ट होता है, है कि नहीं। तो कैसे अफेक्ट होता है, मतलब क्या चेंजेस आती हैं, वो अपन को यहां पर डिस्कस करना है अपने को, ठीक है। सुनना ध्यान से आप लोग यहां पर। आप बताओ, मान लो अभी जो आपके पास लेंस है, ठीक है, वो एयर में है, वो अभी एयर में है, ठीक है। तो आप बताओ उस केस में लेंस मेकर फॉर्मूला क्या होगा। देखो ध्यान से सुनो, one upon F is equal to refractive index of lens with respect to surrounding. और अभी सराउंडिंग क्या माना अपन ने, एयर माना मैंने, है कि नहीं, ठीक है, एयर मान लिया, मतलब ये एब्सोल्यूट होगा, ठीक है। Minus one, one upon R one minus one upon R two, ठीक है। आप बस कंक्लूजन सुनना यहां पर, ठीक है कि नहीं है। चलो केस वन, मैं यहां पर ले रहा हूं केस वन, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, लेंस को एक ऐसे मीडियम में इमर्स कर रहे हो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर के मुकाबले ज्यादा है, मतलब डेंसर मीडियम में अगर आप लेंस को इमर्स करते हो, से वाटर, ठीक है, वाटर में अगर आप लेंस को इमर्स करते हो, लेकिन ध्यान रहे कि यहां पर जो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो लेंस से कम ही है, लेकिन हाँ या ना? ठीक है, मेरी बात को सुनो ध्यान से बेटा आप लोग। आप बताओ, लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो ग्लास होता है तो ग्लास से कितना होता है? 1.5 होता है, है कि नहीं? और एयर में था पहले वो, तो सराउंडिंग मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना था? 1, है ना? एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग 1 मानते हैं, ठीक है। अब बताओ, मैंने लेंस को किसमें डुबो दिया? वाटर में, मतलब डेंसर मीडियम में डुबो दिया, है कि नहीं? लेकिन जिसमें डुबोया है वाटर, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है फोर बाय थ्री, मतलब 1.33। तो अभी भी लेंस के मुकाबले तो वो रेयर ही है ना, है कि नहीं? मतलब लेंस से कम ही होना चाहिए। Is it clear? ठीक है, चलो तो यहां पर केस वन क्या ले रहे हैं? If we immerse in denser medium, denser medium, ठीक है, but refractive index of this denser medium should be less than refractive index of lens. मतलब लेंस से तो कम ही होना चाहिए, मतलब लेंस से तो कम ही डेंसर होना चाहिए, है कि नहीं? उस केस में आपका जो फोकल लेंथ है लेंस का, वो इंक्रीज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Increase. Then focal length increases, then focal length increases. ठीक है, मेरी बात को सुनना ध्यान से यहां पर, ठीक है। अगर हम लेंस को ऐसे मीडियम में डुबोते हैं, ठीक है, जो कि पुराने वाले सराउंडिंग से ज्यादा डेंसर है, लेकिन वो आपका लेंस के मुकाबले क्या होना चाहिए? रेयरर ही होना चाहिए, उससे कम होना चाहिए। लेकिन तो उस केस में क्या होता है, फोकल लेंथ की वैल्यू बढ़ जाती है प्रीवियस के मुकाबले। मतलब एयर में जो उसका फोकल लेंथ था, अब यहां पर फोकल लेंथ बढ़ जाएगा, ठीक है। मान लो उस कॉन्वेक्स का फोकल लेंथ था, सपोज करो 50 सेंटीमीटर, कहां पर? एयर में। जैसे ही तुम उसको पानी में डुबोगे ना, ठीक है, उसका फोकल लेंथ बढ़ जाएगा। सपोज करो कि वहां पर 75 सेंटीमीटर हो गया, है कि नहीं? लेकिन उसका नेचर पॉजिटिव ही रहेगा, मतलब उसका नेचर कॉन्वेक्स ही रहेगा, साइन उसका पॉजिटिव ही रहेगा। आ रही है बात समझ में? ठीक है, तो ये आपका पहला केस था। लेकिन अब सुनो ध्यान से, तुम्हारे मन में सवाल उठ रहा होगा कि सर अगर हमने ऐसे मीडियम में डाल दिया जो कि जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेंस से भी ज्यादा हुआ अगर, तो क्या हुआ, तो क्या होगा? ठीक है, सुनना ध्यान से क्या होगा फिर। देखो case two, केस टू, ध्यान देना बस आप लोग यहां पर देखो, अगर हमने ऐसे मीडियम में इमर्स किया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेंस से भी ज्यादा है, मतलब अब सराउंडिंग मीडियम हावी हो गया, ठीक है ना, उस लेंस के ऊपर, ठीक है। तो देखो ध्यान से, if we immerse, if we immerse lens in a medium, ठीक है, whose refractive index is greater than refractive index of lens, मतलब यहां पर refractive index of surrounding medium ज्यादा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ लेंस से, ठीक है, तो उस केस में उसका जो नेचर है वो चेंज हो जाता है, मतलब फोकल लेंथ का साइन चेंज हो जाएगा। मतलब अगर वो पहले कॉन्वेक्स था तो फोकल लेंथ पॉजिटिव था, तो जैसी ऐसे वाले मीडियम में जाएगा उसका फोकल लेंथ का साइन नेगेटिव हो जाएगा, है कि नहीं। या फिर अगर वो पहले से नेगेटिव था तो जैसे ही उस मीडियम में जाएगा अब फोकल लेंथ पॉजिटिव हो जाएगा, है कि नहीं। That means convex lens अगर ऐसे मीडियम में गया तो उसका जो नेचर है वो डाइवर्जिंग वाला हो जाएगा, और अगर कॉन्केव लेंस को ऐसे मीडियम में डालोगे तो उसका नेचर कन्वर्जिंग हो जाएगा। मतलब convex behave as concave and concave behave as convex, nature change हो जाएगा, है कि नहीं। अगर आपने ज्यादा डेंस, मतलब लेंस के मुकाबले ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले मीडियम में डाल दिया तो आपने, ठीक है कि नहीं है, तो हम कहेंगे then, then nature of lens change, nature of lens change, ठीक है कि नहीं है। That is convex become diverging and concave become converging.
ठीक है, क्लियर है? तो यहां पर नेचर बदल जाएगा। Is it clear? अब सुनो, तुम्हारे मन में एक और सवाल उठ रहा होगा, सर एक बात बताइए कि अगर लेंस को ऐसे मीडियम में डाल दिया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेंस के बिल्कुल बराबर है, मतलब लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है, तो ऐसे मीडियम में डाल दिया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी 1.5 था, तो क्या होगा? तो मेरी बात को सुनना, अगर ऐसा हुआ ना तो वहां पर जो लेंस है वो एक सिंपल ग्लास की तरह बिहेव करेगा। मतलब अब वो लेंस उस मीडियम में ना ही कन्वर्ज करेगा ना ही डाइवर्ज करेगा। ठीक है, मतलब वहां पर कोई बेंडिंग नहीं होगी भाई। ठीक है कि नहीं है? Is it clear? तो यहां पर सुनना ध्यान से, वो बन जाएगा अपना केस 3। तो केस 3 देखते हैं नेक्स्ट पेज पे। देखो case 3, if we immerse in a medium whose refractive index, whose refractive index equal to refractive index of lens, मतलब refractive index of medium equal to refractive index of lens है अगर, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा कहानी, then lens behave as simple glass, simple glass, ठीक है, that is it does not converge nor diverge, कुछ नहीं करेगा ये, सुन रहे हो तुम लोग? ठीक है, तो यहां पर ये सिंपल तीन केसेस हैं, मैं एक बार रिपीट करता हूं उसको, ठीक है, सुनना ध्यान से। अगर आप लेंस को एक ऐसे डेंसर मीडियम में डाल देते हो, ठीक है, लेकिन ऐसे, ऐसे डेंसर मीडियम में डाल देते हो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पहले वाले सराउंडिंग से ज्यादा है लेकिन लेंस के मुकाबले कम है, तो उस केस में सिर्फ उसका फोकल लेंथ की वैल्यू बढ़ जाएगी, ठीक है, उसके नेचर में कोई बदलाव नहीं आएगा। लेकिन अगर तुम उसको ऐसे मीडियम में डाल देते हो, ठीक है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेंस से भी ज्यादा है, तो उसका, उसका नेचर बदल जाएगा, है कि नहीं? ओके। और अगर तुम उसको ऐसे मीडियम में डालते हो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बिल्कुल बराबर है लेंस के, तो वहां पर वो एक सिंपल ग्लास की तरह बिहेव करेगा, बोलेगा ना ही मैं कन्वर्ज करूंगा और ना ही मैं डाइवर्ज करूंगा अब तो, है कि नहीं? क्लियर है? तो ये आपके तीन केसेस होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है क्योंकि इसको ध्यान में रखते हुए कुछ अच्छे न्यूमेरिकल, अच्छे रीजनिंग क्वेश्चंस बन जाते हैं। Is it clear? ठीक है, चलें तो अब हम आगे देखेंगे। पहले काम करें आप लोग ये कॉपी कर लें, पहले ये कॉपी करना आप लोग, ठीक है, then ये कॉपी करें आप लोग, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, आगे देखते हैं। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है देखते हैं। ओ वाह, ये भी अच्छा टॉपिक है, कटिंग ऑफ लेंस। लेंस को जब काटते हैं तो क्या कहानी होती है, ठीक है। तो सुनना ध्यान से, बात कर रहे हैं कटिंग ऑफ लेंस की। इधर देखो ध्यान से, ये देखो, ये आपका लेंस है, ठीक है। इसका फोकल लेंथ आप एफ मान लो, अभी अभी इसका फोकल लेंथ एफ है, ठीक है। अब मैं इसको काटने वाला हूं, ठीक है। तो मैं दो तरीके से कटिंग करूंगा। एक, मैं हॉरिजॉन्टली कट करूंगा, ठीक है, मतलब ऐसे कट लगाऊंगा मैं, और एक ऐसे कट लगाऊंगा वर्टिकली, ठीक है। तो कट लगाने के बाद जो दो टुकड़े मिलेंगे उन दोनों टुकड़े का फोकल लेंथ क्या होगा पुराने वाले फोकल लेंथ के टर्म्स में, वो अपन को यहां पर डिस्कस करना है, ठीक है। तो पहले मैं काम करता हूं हॉरिजॉन्टल कट करने के बाद, ठीक है। देखो पहला case, cutting along horizontal, cutting along horizontal, ठीक है। चलो अब ध्यान देना, डायग्राम देखो, ये आपका लेंस है, ठीक है, मैंने इसको ऐसे काट दिया। तो अब बताओ ये लेंस बनाना आपका ऊपर वाला पार्ट ये और नीचे वाला पार्ट ये। तो मान लो इसका फोकल लेंथ है एफ डैश अपर पार्ट का, है कि नहीं, और लोअर पार्ट का भी मैंने फोकल लेंथ क्या बोला, एफ डैश, ठीक है। तो अब बताओ इस दोनों पार्ट का फोकल लेंथ पुराने वाले के टर्म्स में क्या होगा? तो मेरा आंसर है कि इसके फोकल लेंथ में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। मतलब एफ डैश की वैल्यू वही एफ के बराबर होगी। तुम बोलोगे सर ऐसा क्यों किया आपने, ठीक है, तो मेरी बात को सुनो। तुम बताओ लेंस मेकर फॉर्मूला क्या होता है? Refractive index minus one into one upon R one minus one upon R two.
है कि नहीं? तुम ये बताओ, कटिंग करने के बाद क्या इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदलेगा क्या? क्या मटेरियल चेंज हो गया क्या? नहीं। क्या सराउंडिंग मीडियम अलग हुआ है क्या? नहीं। ठीक है, आप बताओ, इसका रेडियस R1 था, इसका रेडियस R2 था, तो अभी भी तो इस वाले पार्ट का, इस वाले सरफेस का रेडियस R1 ही है, इसका रेडियस R2 ही है। भाई ये अभी भी तो वही बड़ा सर्कल बनाएगा और ये भी तो वही वाला स्फेरिकल सरफेस बनाएगा। ठीक है, तो आप ये बताओ उसका हिस्सा कम हो गया है लेकिन उसका रेडियस तो वही रहेगा ना यार, रेडियस तो वही रहेगा। तो हॉरिजॉन्टल कट करने से ना ही रेडियस अफेक्ट हो रहा है, ना ही उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अफेक्ट हो रहा है, तो फोकल लेंथ काहे को अफेक्ट होगा? ठीक है, तो जब भी हॉरिजॉन्टली कट करते हैं तो दोनों पार्ट का फोकल लेंथ वही होता है जो ओरिजिनल लेंस का था। Is it clear? ठीक है, तो ये था आपका पहला टाइप का कटिंग। अब हम बात करते हैं कि अगर हम वर्टिकली कट करते हैं तो क्या कहानी होगी। ठीक है, देखो ध्यान से सुनो, यहां पर पूरा भर चुका है, अपन नेक्स्ट में देखते हैं। देखो ये देखो, यहां पर सेकंड लिया मैंने, कटिंग वर्टिकली। चलो अब ध्यान दो, ये मेरा था ओरिजिनल लेंस, इसका फोकल लेंथ एफ। ठीक है, अब देखो ध्यान से, ये है आपका लेंस, इसको मैं काट रहा हूं वर्टिकली। ये देखो, ये कट लगाया मैंने और इसके दो इक्वल टुकड़े कर दिए मैंने। ये देखो, ये पहला टुकड़ा और ये तुम्हारा दूसरा टुकड़ा है कि नहीं? चलो अब बताओ, मैं इसके एक टुकड़े को लेके बात करता हूं, ये है ना इसका एक टुकड़ा। ठीक है, आप बताओ, नो डाउट इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो अफेक्ट नहीं होगा, है कि नहीं? लेकिन आप देखो इसका जो R1 है वो अफेक्ट नहीं हुआ है, लेकिन R2 तो अफेक्ट हो गया है ना। इस बार जो R2 है वो इंफिनिटी होगा कि नहीं होगा? ठीक है, तो इस बार रेडियस में एक अफेक्ट हो गया है ना। ठीक है, तो अब देखो, मान लो इसका फोकल लेंथ एफ डैश है, तो सुनना ध्यान से, मैं सिर्फ रिजल्ट दे रहा हूं, ठीक है, इसका जो रीजन है वो आप लोग को डिटेल वाले लेक्चर में मिलेगा, ठीक है, जिसका लिंक आपको यहां पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो सुनना ध्यान से, यहां पर इस वाले पार्ट का जो फोकल लेंथ होगा F dash, that is double of initial focal length.
मतलब अगर आप उसको वर्टिकली कट करते हो तो हर पार्ट का फोकल लेंथ डबल हो जाता है as compare to initial lens, है कि नहीं? यहां पर फोकल लेंथ अफेक्ट क्यों हुआ? क्योंकि यहां पर आपका क्या चेंज हुआ है, यहां पर चेंज हुआ है आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर एक का। Is it clear? ठीक है, तो ये था आपका कटिंग ऑफ लेंस, है ना। तो जल्दी से आप लोग इसको नोट कर लें, ये नोट करें, ठीक है। अब ये नोट करें, ठीक है, हो गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। देखें यहां पर जो नेक्स्ट टॉपिक है that is scattering of light. ठीक है, एक छोटा सा टॉपिक है, इसको अपन समझ लेते हैं। इसके ऊपर क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं एग्जाम्पलर क्वेश्चन में, ध्यान देना बिल्कुल आप लोग यहां पर। स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट सुनना ध्यान से। अगर किसी मीडियम में पार्टिकल्स हैं, ठीक है, तो जब उस पार्टिकल्स के ऊपर रेज ऑफ लाइट पड़ती है तो वो पार्टिकल्स उस लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और री रेडिएट करते हैं इनटू डिफरेंट डायरेक्शन। ठीक है, इस फिनोमिना को कहते हैं हम लोग स्कैटरिंग ऑफ लाइट। ठीक है, the phenomena of absorption and re-radiation into different direction by the particles of a medium is known as scattering of light. Is it clear? ठीक है, चलें अब यहां पर स्कैटरिंग को लेके एक साइंटिस्ट थे रेलिक, उन्होंने अपने स्टेटमेंट में क्या कहा कि इंटेंसिटी ऑफ स्कैटर्ड लाइट, मतलब जो लाइट स्कैटर हुई है उसकी इंटेंसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है लैम्डा की पावर 4 के। मतलब ये कि अगर कलर की वेवलेंथ ज्यादा है तो उसकी स्कैटरिंग इंटेंसिटी कम होगी। मतलब इन शॉर्ट ये बोले कि अगर वेवलेंथ ज्यादा है तो उसकी स्कैटरिंग क्वांटिटी कम होगी, और वहीं अगर आपका वेवलेंथ कम है तो उसकी स्कैटरिंग क्वांटिटी ज्यादा होगी। Is it clear? ठीक है, चलें तो इसी स्कैटरिंग पे कुछ नेचुरल फिनोमिनास बेस्ड होते हैं जो कि आप लोगों ने सुना भी है और पढ़ा भी होगा आप लोगों ने। ठीक है, that is sky looks blue, sun looks red at the time of sunset और सनराइज, या danger signals are red generally. ठीक है, तो आप लोगों को पता है कि जो स्काई है वो ब्लू क्यों दिखता है, क्योंकि हम कहते हैं कि यार दिन के समय क्या होता है, स्काई हमें ब्लू दिखता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि हम कहते हैं कि उस समय जो मोस्ट स्कैटर्ड लाइट होगी वही हमें विजिबल होता है। और आप बताओ, अगर हम बात करें वॉलेट और इंडिगो की, तो वॉलेट्स का वेवलेंथ सबसे कम होता है ठीक है, उसके, उससे थोड़ा ज्यादा किसका होता है? इंडिगो का। फिर उससे थोड़ा ज्यादा किसका होता है? ब्लू का। ठीक है, तो देखा जाए तो वॉलेट ज्यादा स्कैटर करेगा, है कि नहीं? इंडिगो थोड़ा उससे कम करेगा, ठीक है, और ब्लू थोड़ा उससे कम करेगा। लेकिन जो वॉलेट और इंडिगो है वो अपने आंखों के लिए इनसेंसिटिव होती है, मतलब वो पहली स्कैटर हो जाती है, वो अपने आंखों तक पहुंच ही नहीं पाती है। तो फिर किसका टर्न होता है? ब्लू का होता है, है ना। तो ब्लू अपने आंखों के लिए सेंसिटिव होता है, तो हमें वो स्काई क्या दिखता है? ब्लू कलर दिखता है, है ना। मतलब इन शॉर्ट ये बोले कि वहां पर ब्लू कलर ज्यादा स्कैटर आपको दिखता है, इसलिए हम कहते हैं कि स्काई ब्लू है। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें आपके sun looks red at the time of sunset और सनराइज, ठीक है, सनराइज या सनसेट के समय सूरज हमें लाल क्यों दिखता है? ठीक है, क्योंकि हम कहते हैं कि सनसेट या सनराइज के समय सूरज हमसे बहुत दूर रहता है, है कि नहीं? तो हम कहते हैं जो लीस्ट स्कैटर्ड कलर होगा वही हमारे आंखों तक पहुंचेगा। और आप बताओ पूरे विबग्योर में सबसे ज्यादा कम स्कैटरिंग किसकी होगी? रेड की होगी, क्योंकि उसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है, है कि नहीं? तो वो लॉन्गर डिस्टेंस ट्रेवल कर पाएगा क्योंकि स्कैटरिंग उसकी कम कम अमाउंट में हो रही है, है कि नहीं? तो इसीलिए हमें वो सूरज लाल दिखता है। ठीक है, तो इसीलिए कहते हैं कि जो रेड कलर होता है, ठीक है, वो लॉन्गर डिस्टेंस कवर करता है किसी भी मीडियम में, क्योंकि उसकी स्कैटरिंग कम होती है तो वो ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल कर लेता है, है कि नहीं? इसीलिए हम लोग डेंजर सिग्नल्स में रेड कलर का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि दूर से हमें रेड कलर दिख जाता है आराम से। Is it clear? तो ये कुछ फिनोमिनाज हैं जो कि आप लोगों ने बचपन में पढ़े भी हुए हैं, ठीक है, बस एक बार हमने इसको रिकैप कर लिया। ठीक है, चलें अब यहां पर मैं बताता हूं आपको कि ये स्कैटरिंग है ये दो टाइप की होती है। ठीक है, देखो एक होती है आपकी इलास्टिक स्कैटरिंग, ये है आपका इलास्टिक स्कैटरिंग, और एक होता है इनइलास्टिक स्कैटरिंग। ठीक है, सुनना ध्यान से क्या होता है इलास्टिक स्कैटरिंग। देखो जब, जब कोई लाइट, ठीक है, पार्टिकल्स ऑफ मीडियम पे स्ट्राइक होते हैं, ठीक है, और फिर लाइट स्कैटर होती है, तो अगर स्कैटर्ड लाइट का वेवलेंथ अफेक्ट नहीं हुआ है as compare to incident light, मतलब जो वेवलेंथ इंसिडेंट लाइट का था वही वेवलेंथ अगर स्कैटर्ड लाइट का भी है, मतलब वेवलेंथ में कोई चेंज अगर नहीं आया है, तो ऐसे स्कैटरिंग को हम कहते हैं इलास्टिक स्कैटरिंग। ठीक है कि नहीं है? और वेवलेंथ में तब चेंज नहीं आता है जब पार्टिकल्स का साइज जो होता है वो वेवलेंथ से बहुत कम हो।
मेरी बात को सुनना ध्यान से। मैंने ये कहा कि अगर स्कैटर्ड लाइट का वेवलेंथ सेम है as the wavelength of incident light, मतलब ओरिजिनल लाइट, तो हम कहते हैं कि ये इलास्टिक स्कैटरिंग है। और ये तभी होता है जब पार्टिकल्स जिससे, जिसके द्वारा वो स्कैटर्ड हुआ है उसका साइज बहुत कम हो as compare to wavelength of light. ठीक है, वहीं अगर हम बात करें इनइलास्टिक स्कैटरिंग की, तो यहां पर देखें इनइलास्टिक स्कैटरिंग एक ऐसा स्कैटरिंग जिसमें स्कैटर्ड लाइट जो है उसकी वेवलेंथ डिफरेंट हो जाती है as compare to incident light, मतलब उसका वेवलेंथ चेंज हो जाता है आफ्टर स्कैटरिंग लाइट की। ठीक है, तो ऐसे स्कैटरिंग को हम कहते हैं आपका inelastic scattering. Is it clear? ठीक है, और ये तब होता है जब साइज ऑफ पार्टिकल्स ज्यादा हो as compare to wavelength of light used. Is it clear? ठीक है, चलो, तो ये थे आपके दो टाइप के scattering, elastic and inelastic elastic scattering. Clear है? चलें, अब यहां पर हम एक छोटा सा एक नेचुरल, बहुत ही शानदार सा एक नेचुरल फिनोमिना देखते हैं, that is rainbow. देखो ध्यान से आप लोग, रेनबो सभी ने देखा होगा रेनबो। ठीक है, चलो थोड़ा सा हम पढ़ते हैं इसको कि ये रेनबो बनता कैसे है। मेरी बात को सुनना ध्यान से। रेनबो तभी आपको दिखता है जब या तो बारिश हो रही हो या बारिश हो चुकी हो। ठीक है, मतलब during rainfall and after rainfall ही हमें दिखता है रेनबो। ऐसा क्यों? क्योंकि उसी समय एटमॉस्फेयर में वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, तो इस वाटर ड्रॉपलेट के थ्रू सन की लाइट जब इसके ऊपर पड़ती है तो उसका डिस्पर्शन होता है। ठीक है, और वहां पर हमें सेवन कलर्स का एक स्पेक्ट्रम विजिबल होता है। Is it clear? ठीक है, ओके। अब मेरी बात को सुनना, यहां पर जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं उसको हम स्फेरिकल मानते हैं। ठीक है, ओके। अब क्या होता है, उस स्फेरिकल वाटर ड्रॉपलेट के थ्रू क्या होता है, पहले जैसी सन की लाइट फॉल होती है, है ना, वहां पर फ्रंट सरफेस से उसका क्या होता है, डिस्पर्शन होता है, सेवन कलर्स में स्प्लिट होते हैं वो। फिर अंदर वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट होता है वो, कॉल्ड एज इंटरनल रिफ्लेक्शन। ठीक है, और फिर बाहर फिर वो फ्रंट वाले सरफेस से रिफ्रैक्ट होती है। मतलब यहां पर तीन चीजें हो रही हैं। ठीक है, एक हो रहा है डिस्पर्शन, एक हो रहा है इंटरनल रिफ्लेक्शन और एक हो रहा है रिफ्रैक्शन। तो तीन फिनोमिना की हेल्प से रेनबो का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। यहां पर रेनबो दो टाइप के होते हैं, एक होता है प्राइमरी रेनबो और एक होता है सेकेंडरी रेनबो। ठीक है, अब सुनना दोनों में डिफरेंस क्या है। ठीक है, ये देखो ध्यान से, ये आपका रेनबो का यहां पर डायग्राम है।
ये देखो, ये सन की लाइट है जो कि इस वाटर ड्रॉपलेट्स पे फॉल हो रही है, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, अगर किसी रेनबो का फॉर्मेशन हो रहा है सिर्फ एक रिफ्लेक्शन के थ्रू, मतलब अंदर वाले सरफेस से सिर्फ एक ही बार अगर रिफ्लेक्शन हो रहा है, उसके बाद जो रेनबो मिलेगा कॉल्ड एज प्राइमरी रेनबो, ठीक है। आप देखें यहां पर ध्यान से, इधर देखें, ये जो आपको ड्रॉपलेट दिख रहे हैं दोनों, ठीक है, आप देखो ये सन की लाइट गई, यहां पर डिस्पर्स होगी, डिस्पर्स होने के बाद ये देखो आप इंटरनल रिफ्लेक्ट और ये आया, ठीक है। तो यहां पर dispersion, internal reflection and refraction. यहां पर भी देखें आप, ये dispersion, internal reflection and refraction, हाँ है ना। तो आप देखें ये जो आपको दिखेगा ये रेड और वॉलेट और बीच में बाकी के कलर्स है कि नहीं, तो इसे कहते हैं हम लोग प्राइमरी रेनबो। इसे क्या कहते हैं हम लोग? Primary rainbow. प्राइमरी रेनबो में क्या होता है कि आपका एक डिस्पर्शन और एक इंटरनल रिफ्लेक्शन और एक रिफ्रैक्शन। Is it clear? ठीक है, मतलब इन शॉर्ट कहें कि इसमें सिर्फ एक ही इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है प्राइमरी रेनबो के फॉर्मेशन के लिए, है कि नहीं। और प्राइमरी रेनबो के लिए जो आपकी रे ऑफ लाइट आती है आफ्टर रिफ्रैक्शन, वो ऑब्जर्वर के आई पर कितना एंगल फॉर्म करती है? 41 टू 43 डिग्री। 43 से थोड़ा कम होता है, 42 पॉइंट समथिंग के आसपास होता है, है कि नहीं। तो 41 से 43 के आसपास एंगल बनाती है कौन? वो आपका रिफ्रैक्टेड लाइट, ठीक है कि नहीं है, वाटर ड्रॉपलेट के थ्रू। Is it clear? Okay, अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। तो प्राइमरी रेनबो में क्या होता है, ऊपर रेड दिखता है और नीचे वॉलेट दिखता है, ठीक है। अब सुनना सेकेंडरी रेनबो किसको बोलते हैं हम लोग। देखो सेकेंडरी रेनबो तब बनता है जब अंदर दो रिफ्लेक्शन होते हैं, ठीक है। यहां देखो ध्यान से, ये देखो ये आपका गया, यहां पर डिस्पर्स हुआ, ये देखो एक बार रिफ्लेक्शन, दूसरी बार रिफ्लेक्शन और फिर रिफ्रैक्शन होकर के यहां पर आया है। यहां भी देखें आप, ये देखो एक रिफ्लेक्शन, दो रिफ्लेक्शन और फिर यहां पर आया है। मतलब जब वाटर ड्रॉपलेट के अंदर दो रिफ्लेक्शन हो जाए, उसके बाद जो रेनबो बनेगा कॉल्ड एज सेकेंडरी रेनबो, है कि नहीं। तो ये देखें आप, ये है आपका सेकेंडरी रेनबो, और सेकेंडरी रेनबो में ऑर्डर ऑपोजिट हो जाता है as compare to primary rainbow. ठीक है, इसमें वॉलेट ऊपर रहता है और रेड नीचे रहता है। ठीक है, और यहां पर देखें जो आपका सेकेंडरी रेनबो है वो कितना एंगल फॉर्म करते हैं ऑब्जर्वर की आई पर, तो ये है आपका 51 डिग्री टू 54 डिग्री। ठीक है कि नहीं है मेरा? ये एंगल्स की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, कि प्राइमरी रेनबो और सेकेंडरी रेनबो कितना एंगल फॉर्म करते हैं आप ऑब्जर्वर के आई पर with direction of incident light, मतलब हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल फॉर्म कर रहे हैं ऑब्जर्वर के आई पर। ये एंगल्स की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। Is it clear? अब सुनना यहां पर ध्यान से, ठीक है, दो बातें हैं यहां पर। पहली बात यह कि प्राइमरी रेनबो और सेकेंडरी रेनबो में अगर कोई डिफरेंस पूछे तो एक डिफरेंस तो आपने यहां पर देख लिया, ठीक है, क्या कि आपका प्राइमरी रेनबो में आपका ऊपर रेड होता है और नीचे वॉलेट, और सेकेंडरी रेनबो में रिवर्स रहता है। यहां पर क्या होगा, ऊपर वॉलेट और नीचे रेड, है कि नहीं? दूसरा, दूसरा डिफरेंस कि आपके प्राइमरी रेनबो में सिर्फ एक ही इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, है ना, लेकिन आपके सेकेंडरी रेनबो में दो होते हैं इंटरनल रिफ्लेक्शन। ठीक है, और एक चीज और तुम बताओ, प्राइमरी रेनबो में सिर्फ एक ही रिफ्लेक्शन होता है, सेकेंडरी रेनबो में दो रिफ्लेक्शन होते हैं। तो आप बताओ जितना ज्यादा रिफ्लेक्शन उतनी ज्यादा लाइट की इंटेंसिटी कम हो जाएगी ना, मतलब सेकेंडरी रेनबो थोड़ा फेंटर होता है ना as compare to primary rainbow, मतलब प्राइमरी रेनबो थोड़ा ब्राइटर होता है as compare to secondary rainbow, है कि नहीं? तो ये कुछ आपके यहां पर डिस्कशन थे रेनबो को लेकर के। Is it clear? और एक लास्ट में आपको मैं ये बता दूं कि रेनबो जो होता है वो एक सर्कुलर फॉर्म में होता है, लेकिन हम जो रेनबो देखते हैं वो सर्कुलर फॉर्म में नहीं देखते हैं, हम उसका एक पार्ट देखते हैं, तो हम उसका एक आर्क देखते हैं। लेकिन अगर तुम बहुत ऊपर चले जाओगे ना तो वहां से हो सकता है कि तुम रेनबो को एक सर्कल के फॉर्म में देख पाओ। Is it clear? ठीक है, तो यह था आपका डिस्कशन रिगार्डिंग रेनबो। तो यहां पर अपना खत्म होता है रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस, और उसके बाद ये छोटा सा टॉपिक यहां पर ओवर होता है। ठीक है, एंड बस मैं लास्ट में आपको एक चीज इंफॉर्म करना चाहूंगा मैं कि Magnet Brains एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है फॉर हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स, ठीक है। मतलब इन्होंने Magnet Brains ने एक नया चैनल स्टार्ट किया है, ठीक है, हिंदी मीडियम, जिसमें आप लोगों को हर सब्जेक्ट के हर क्लास के लिए आपको लेक्चर्स मिलेंगे इन हिंदी मीडियम, ठीक है। तो जो भी आपके फ्रेंड्स हो जो हिंदी मीडियम में हो, उनको इन्फॉर्म करें, उनको कहें कि Magnet Brains Hindi medium channel subscribe करें, जहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे सारे लेक्चर्स, ठीक है। एंड अंत में बस मैं यही कहूंगा कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें, एंड अगर आप इस चैनल में नए हो तो आप इसको सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। Thank you.